अलो बच्चों माईशल ताराचन टीम मैथ CLCC कर आज हम लोग देखेंगे हमारी मैथ केम का टेस्ट नमबर 21 जो की डिलेटेड है वेक्टर से चली स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्यूसर नमबर 1 क्या है देखी क्यूसर नमबर 1 let a will be equal to i-cap minus j-cap b will be equal to j-cap minus k-cap and c will be equal to k-cap minus i-cap if d is a unit vector देखें d क्या है हमारा एक unit vector such that a dot d will be equal to 0 and b c d का triple dot product will be 0 then d is तो आपको बताना है कि इसमें से d कौन सा होगा तो चली देखते हैं तो देखें आपसे d vector पूचा है और क्योंकि d आपका unknown है तो सबसे पहले तो आपन vector d को माल लेते हैं that is a1 i-cap plus a2 j-cap plus a3 k-cap that will be equal to vector d ठीक है आप देखो इसके इंदर अपने को दो चीजे दी गई है वो दोनों चीजे अपलाई करते हैं और देखते हैं क्या आ रहा है ठीक है पहली चीज क्या है आपको दो री तीन चीजे दी है एक चुलिए ना बहुत सारे बच्चों को शिरफ यह दो चीजे साथ में जब dot product करेंगे a dot d तो a क्या है i care minus j care so a1 into 1 minus a2 into j care का क्यों कितना था माइनस वन और k का का क्या overview कितना था 0 तो यह आपको क्या दियावा है बच्चो जीरो दियावा है तो अगर यह जीरो दिया गया है that means यह 0 होगा और इसका मतलब यह हुआ कि A1 और A2 दोनों कैसे हैं बच्चो बराबर है चलिए इसी के साथ देखते हैं अगली कंडिशन आपको देरका है B C D का क्या देरका है B C और D का वेक्टर ट्रिपल नहीं इस कलर ट्रिपल प्रोडेक्ट जीरो ठीक है ना बॉक्स जीरो देरका है उसके लिए क्या करते है वह चोड़ डिटर्मिनेंट की वाल्यू जीरो वाल रहे है नहीं ठीक है यह नहीं होगा यह क्यों नहीं होगा क्योंकि आपको J का कौपीशन देरका है इसकी का कौपीशन प्लस वाल आपके प्लस वाल जीरो बच्छन यह क्या देरका आपने को 0 देरका है चले इसको solve करते देखो पहली तो 0 है चीज़ आते है दूसरी पे तो दूसरी में आगा देखो minus 1 यह और यह चला जाएगा तो यहां से आएगा minus a3 minus a1 फिर again minus 1 और यहां से देखो a1 plus a2 plus a3 will be equal to 0 ठीक है यह अपने दूसरी condition लगा दी इसके अंदर कि जब box 0 होगा तो क्या condition आएगी that is a1 plus a2 plus a3 0 इसमें a2 की जगे पर अगर a1 put कर दें यहां पे तो यह कितना आजाएगा देखो 2 a1 plus a3 will be equal to 0 so यहां से अपने condition मिल जाएगी a3 will be equal to minus 2 a1 ठीक है इसके अलावा हमें एक condition और दी हुई थी जैसे मैंने कहा था कि ऐसी conditions पर हम generally जान नहीं देते हैं और वो condition क्या थी कि d हमारा है वो unit vector है तो इसमें unit vector की अगर condition लगाएंगे तो a1 square plus a2 square plus a3 square का root 1 देरगा है तो उन्हों सेट squaring कर देंगे तो यह भी कितना आ जाएगा बच्चू 1 आ जाएगा ठीक है एक काम करते हैं इसमें a2 की जगे पर a1 और a3 की जगे पर minus 2 a1 पूट करते हैं तो देखते हैं देखो कितना आएगा यह आएगा a1 square plus a2 की जगे पर again a1 square plus a3 की जगे 2 a1 so there will be 4 a1 square ब्रावर 1 so a1 square ब्रावर 1 by 6 a1 आ गया 1 by 6 तो यहां से हमें a1 की value मिल जाएगी that is 1 by root 6 plus minus a2 की value भी यह होगी और a3 के लिए देखे यहां पर minus sign आ रहा है तो यह आएगा minus plus 2 divided by root 6 तो इन तीनों value से देखे कौन सा option आ रहा है हमारा a1 a2 और a3 यह तीनों चीज़ें आ चुकी है तो ऐसा option है देखे हमारा second option अना अच्छा इसके अंदर जब आप यहां पर put करके और यहां पर बात करेंगे यह values की तो कौन सा option आएगा हमारा दूसरा option i k plus j k और यहां पर क्योंगी minus plus आ रहा था तो minus 2 k k divided by root 6 तो पहले question का second option से ही any two perpendicular vectors of equal magnitude देखिए a और b का magnitude equal है मान लेते हैं कि इनका जो magnitude है mod a ब्रावर mod b ब्रावर lambda है ठीक है then यह अपने को देरका है और अपने को mod a means अपने को lambda की value find out करनी है चलिए देखते है कैसे करेंगे एक काम करते देखो यहां से निकालते हैं सबसे पहले 3a plus 4b का mod का square क्या होगा 9 into mod a square mod a square हो जाएगा हमारे पास lambda square plus 16 mod b square mod b square again lambda square plus 24 a dot b a dot b कितना है बच्चो a और वी देखो perpendicular vectors है a dot b कितना हो जाएगा 0 हो जाएगा तो यह आ जाएगा हमारे पास 25 lambda square बट हमें इसका square नहीं चाहिए हमें तो सिरफ 3a plus 4b चाहिए तो 3a plus 4b का modulus कितना आ जाएगा बच्चो यह आ जाएगा हमारे पास दोनों साइट square root ले लीजिए 5 lambda कि लिए रहे सबको similarly हम क्या गरेंगे यहां से 4a minus 3b का all square निकालेंगे जैसे यह निकाला है तो उसके लिए पहले अगें इसका square calculate किया तो यह आएगा 16 mod a square lambda square plus 9 lambda square mod b square lambda square minus 24a dot b again 0 so this will be equal to 25 lambda square यह भी 25 lambda square है तो इसकी value भी कितनी आएगी बच्चो 4a minus 3b का mod ब्रावर 5 lambda यह दोनों value यहां put कर देते हैं so 5 lambda plus 5 lambda ब्रावर 20 यहां से lambda की value मिल जाएगे अपने को lambda will be equal to 2 और lambda ही किसके ब्रावर है mod a के ब्रावर और mod a की value ही बच्चो हमसे यहां से पूछी गई है तो यहां पर a mod a कितना आ जाएगा बच्चो हमारा 2 आ जाएगा so third option यहां पर क्या है सही answer clear चलिए इसके साथ चलते हैं आगे और बात करते है question number three के बारे में question number three क्या है देखो question number three में आपको दे रखा है P and Q are the two diagonal of quadrilateral ठीक है यह Q का modulus ठीक है अब यहां से देखो इसका mod calculate करेंगे तो यह कितना आ जाएगा one by two into mod P into mod Q into cos sin theta P cross Q क्या होता है mod P mod Q sin theta so that is sin theta into n के unit vector का modulus जो कितना होता है one होता है clear है so यहां पर देखो अपने को mod P और mod Q तो पता है बट theta नहीं पता बट तो theta कैसे निकालेंगे उसके लिए अपने को यह data दे रखा है देखो एक काम कहीजिए इसमें squaring कीजिए both side so squaring करेंगे तो आएगा mod P minus Q का hall square ब्रावर P dot Q का hall square ठीक है open कर दीजिए P minus Q mod P square mod P square कितना है one plus mod Q square that is two minus two time P dot Q P dot Q के इंदर formula लगाई यह फिर से mod P one mod Q root two into cos theta cos theta अपने को क्या करना है निकालना है theta calculate करना है साथ में ही अपने पास में दूसरी side है mod P mod Q cos theta का hall square so यह आजाएगा हमरे पास one into two into cos square theta तो यहां से देखिए हमारे पास में cos के अंदर एक equation आ गई है इसको solve करते हैं और देखते हैं क्या आएगी value देखे so two cos square theta इसको इदर ले आईए plus two root two cos theta और minus three will be equal to zero ठीक है इसके factors करते हैं देखू यहां पर three है इदर two है इसका मतलब यह हुआ कि root two cos theta बहुत side आएगा root two cos theta इदर भी होगा root two cos theta इदर भी होगा कैसे पता चला क्योंकि यहां पर बीच में plus two लेके आना है ठीक है और उदर three है तो यह से कब आएगा जब एक जगे पे तो three होगा और एक जगे पे क्या होगा one ठीक है साथ में एक plus का एक minus का यहां positive चाहे तो बड़ा वाला plus सोटे वाला minus अब चाहो तो आप इसको multiply करके देख लो इसमें कई बात थोड़ा सा यह ज़रूर रहता है कि root two root two आएगा या two one आएगा तो वो फिर आप करके देखिए ठीक है वैसे root two तभी generate होगा ना क्योंकि यहां से तो root two आ नहीं सकता जब दोनों जगे पर क्या रहेगा आपका root two अब यहां से solve करने से cos theta की value है कि minus three by root two जो possible नहीं कि cos theta क्या होता है minus one से one के बीच तो यह तो आपका zero हो नहीं सकता तो यह zero के ब्रावर होगा इसको जब zero के ब्रावर करोगे तो आपको मिलेगा cos theta will be equal to one by root two और cos theta one by root two कब होता है जब theta 45 degree हो तो यहां पर values put कर देते हैं सार किलियर root two से root two cancel out हो जाएगा और हमारे पास में answer आजाएगा हमारा one by two ठीक है और ऐसा option में दिया है कौन सा option है second option किलियर चलिए बच्चों आगे बात करते हैं question number four के बारे में और देखते हैं इस question को इसमें देखो आपने को क्या दे रखा है given a parallelogram ABCD if AB ब्रावर A, AD दी गई है और दो साइट के corresponding vector का dot product पूछा गया है तो देखे कैसे करते हैं इस type of questions को आईए देखते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले हमारे पास में देखो क्या है कि वन मिनट इस type of questions को देखो कैसे करते हैं अपन लोग तो यहाँ पर देखो सबसे पहले अपन क्या करते हैं पहले यहाँ पर अपने को AB इसको नाम दे देते हैं A, B, C, D ठीक है AB के corresponding side length है वो कितनी है A, AE के corresponding side length B और AC के corresponding side length दी गई है C लोग कैसे करते हैं Mexico को? मान लते हैं कि इसका position vector 0 है ठीक है? यह side length A है तो इसका position vector हो जाएगा इसी direction में A clear है, इसकी direction में इसका position vector हो जाएगा B, क्योंकि इसका अपने origin माना है इसका क्या हो जाएगा? C हो जाएगा, यह side और यह side दोनों parallel होती है तो इसके corresponding यह vector भी A हो जाएगा, यह उस point का position vector यह side corresponding vector है क्योंकि A-0 कितना हो जाएगा, side के corresponding A हो जाएगा, तो यह B-0 हो तो यह कितना हो जाएगा हमारे पास में इस side में B आ जाएगा इस तरीके से सारे position vector आ गए यह जो C है हमारे पास में इस side की corresponding position vector है diagonal के corresponding चले बात करते हैं किसके बीच पे निकालना है अपने को D B देखो D को B से join करना है तो इसको से join कर दो D B का मतलब हुआ बच्चो B minus D तो B का position vector क्या लिया था आपने A minus D D का position vector B so A minus B dot A B A B के corresponding क्या है A minus 0 A minus 0 that will यह अपने को calculate करना है clear है कितना आएगा देखो यहां सा आएगा अपने पास में mod A square minus A dot B ऐसा आ जाएगा अब लेकिन A dot B अपने को नहीं दिया गया है तो एक काम करते हैं देखो अपने को यह दिया गया है कि इस side के corresponding position vector भी पता है देखो अपने को यह रहा इसके corresponding भी पता है और इसके corresponding भी पता है तो यह को ट्राइंगल और लोग से अपन क्या कह सकते हैं A plus B ब्राबर C क्या बता सकते हैं कि A plus B ब्राबर C और A plus B अगर C के ब्राबर है इसमें दोने side isquaring कर देते हैं isquaring करेंगे कितना आएगा mod A square plus mod B square minus plus 2 A dot B ब्राबर mod C square ठीक है इसके corresponding जो side से हो दे रहे हैं अपने को A B C ठीक है तो यह जिसे vector A vector है तो इसका magnitude कितना हो जाएगा A तो यह हो जाएगा A square यह हो जाएगा B square plus 2 A dot B अपने पास में calculate करना है और C के corresponding B अपने magnitude पता है that is C तो that is C square यहां put कर देते हैं mod A square मिस इस vector का magnitude again A square minus A dot B की value आज से निकालो देखो कितनी आ रही है C square minus A square plus B square divide by ने C square minus A square plus B square divide by 2 ठीक है ना पूरे के divide में 2 इसको simplify कर लेते देखो 2 A square minus A square ठीक है ना बीच में minus है ने तो यह हो जाएगा ठीक है यह हमारा क्या हो जाएगा answer ठीक है यह पूछा अपने क्से dot product पूछा था वह ही अपना answer हो जाएगा 3 A square plus B square minus C square by 2 कौन सा option है पहला option के लिएर तो इस type से इस type की questions जो भी आते हैं आपके पास में A, B, B, C, C, D इन में बहुत पच्चे confused होते हैं बहुत ही आसानी से आप इस तरीके से vector लेकि क्यूशनों को solve कर सकते हैं के लिए है चलिए इसी के साथ देखते है इसी type का एक और question that is question number 5 ठीक है यह भी देखो कुछ इसी type का है इसी तरीके से आपको इसको भी solve करना है यहाँ पर देखे इस तरीके से कैसे करेंगे जैसे अभी हमने पिछला question किया है देखिए एक काम करते हैं ट्राइंगल बनाते हैं है A B C centina purpose 3ड आपने का आपने काम करते हैं इसको A ले लेते हैं इसको C ले लेते हैं इसको सुट का मई लेते है ठीक है तो यह जो है इसको अपन मान लेता है zero वेक्टर क्या मान लेता है 0 ठीक है न C को क्या माल लो C vector माल लो B को क्या माल लो B Vector माल लेते हैं ठीक है ऐसा आजायेगा किसी भी एक vector का position vector आप 0 मान सकते है उसे पिछले में भी माना था है अपने इसमें मी माल लिया अप देखterror को क्या देरखका इसके अलावा इनकी side length अपने को देर की अगेन यह 12 है यह 8 है यह 8 है चलो इसका यूज कर लेंगे अपन जब भी यूज करना होगा इसका लो एक important point a point e divide a b internally in the ratio 1 is to 3 a b को एक point है जो 1 is to 3 के अंदर divide करता है ठीक है एक अनुपात 3 में विवाजित करता है तो आपको क्या करना है then cosine of the angle between c e and c a तब c e तथा c a के मजद यह कौन की कोज्या क्या होगी वो अपने को निकालनी है ठीक है कौन सा c यह point e था c e और c a यह angle अपने को निकालना है theta ठीक है बच्चों देखो कैसे करेंगी सबसे पहले तो क्योंकि यह position vector अपने को पता है b और c तो आप point e का position vector निकालिए और उसके लिए क्या करेंगे देखो 3 into 0 1 into b divide by 1 plus 3 तो यह आएगा आपके पास में b by 4 ठीक है यह इस point का भी position vector अपने को पता चल गया अब अपने को चारो point के position vector पता है तो देखो अपन c e और c a के बीच का एंगल theta माना था अपन ने तो cos theta will be equal to कितना होगा c e dot c a जाहेगा देखो c e dot c a divide by इनका magnitude mod over c e into mod over c a यह आजाएगा c e का mod तो अपने को पता है c a means side की length that is 12 बाकी अपने को ना c e पता है ना आपने को c e dot c a पता है ना c e का magnitude पता है यह सारी चीज अपने को calculate करनी है ठीक है आईए देखते है कि कैसे करेंगे इसको आप वैसे 2D geometry से भी कर सकते हो ना क्योंकि ट्राइंगल का question है coordinate geometry से 0 0 इसके 12,0 ऐसे points लेकर करके उससे भी सको solve करते है तो अब फिलाल vectors का क्योंसर है तो vectors देखते कैसे solve करते हैं इलियार चलिए बात करते हैं कैसे निकालेंगे अपन सबसे पहले c e dot c a इसके बारे में बात करते हैं तो अपने को एक काम करना पढ़ेगा यहां पर देखो अपने को पास में क्योंग यह position vector है सारे अपने काम करते हैं c e के corresponding जो position vector है वो क्या होगा c e का मतलब हुआ बच्चो e minus c that is b by 4 minus c vector ठीक है dot c a c a का मतलब क्या हुआ बच्चो a minus c a minus c कितना होगा बच्चो 0 minus c that is minus c vector ठीक है डिवाइड बाई b c e का magnitude इसको थोड़ देर के लिए lambda माल लेता है so that is lambda into c a का magnitude तो अपने को पता है that is 12 so 12 lambda ठीक है अब लेगो इसको multiply करेंगे तो यहां सा आएगा mod c square minus b dot c b dot c divide by 4 divide by 12 lambda ऐसा आजेगा अच्छा lambda क्या है अपने पास में c e का magnitude है वो भी अपने को निकालना है ठीक है और साथ में b dot c भी अपने को निकालना है दोनों चीज़े निकालनी है तो आपने को finally मैं अब इसमें क्या क्या unknown रहेगा आपने पास lambda और b dot c so mod c square means again आपके पास में इस नीचे वाले वेक्टर का magnitude that is 12 12 का square हो जाएगा 144 minus b dot c divide by 4 और divide by 12 lambda एक काम करते हैं अब आगे बात कर लेते हैं इसको मिटा देते हैं अब अपने को क्या करना है ठीक है अपने को इसके इंदर आगे बात करना है कि कैसे b dot c निकालना है ठीक है तो उसके लिए देखो आपने को जो triangle जो था हमारे पास में यह C था और यह B था ठीक है तो अपने को इनकी length दे रखी है जैसे 8 दे रखी है ना C minus B की length अपने को दे रखी है एक तो अपनी यह condition लगाते है C minus B का mod ब्राबर 8 ठीक है इससे देखो अपने को condition मिलेगी C minus B का mod 8 है तो यह कितना हो जाएगा 8 का square तो यह कितना हैगा देखो mod C square mod C square मिस नीचे वाला 144 plus mod B square यह 0 लिया था अपने point A तो mod B square यह था 8 यह भी 8 था यह 12 था तो mod C square 12 mod B square 8 so that is 64 minus 2 into 12 into 8 into B dot C ब्राबर कितना आ जाएगा ब्राबर मा आ जाएगा 64 ठीक है तो यह कट जाएगा इससे 64 से तो यहां से देखो B dot C की value मिल जाएगी अपने को ना B dot C ब्राबर 12 का square था उसको लिके 12 into 12 divided by 2 into 12 into 8 एक 12 कट जाएगा एक 2 से कट जाएगा 6 time तो यह आजाएगा अपने पास में 3 by 4 यहांना B dot C की value आ गई 3 by 4 ठीक है तो एक value तो अपने को मिल गई कि that will be equal to 3 by 4 एसा ही बच्चो अपने को क्या करना है अपने को इसका magnitude निकालना था C E का magnitude जिसको अपने लेमडा माना था ठीक है तो वो कैसे निकालेंगे तो वो भी देको इसी तरीके से निकालेंगे इसका magnitude निकालने के लिए अपने काम करते हैं क्योंकि इसका position vector B by 4 था तो इसी तरीके सा अपने calculate करेंगे B by 4 minus C का modulus का square यही formula लगाएंगे अपन यह value अपन निकाल चुके हैं इसकी जरूत नहीं है फिलाल इसको देखो open करेंगे तो क्या आएगा देखो यह क्या था हमारे पास में lambda lambda square mod B square by 4 that is 68 mod B का square कितना हो जाएगा 68 का square 64 divided by 4 का square 16 plus mod C square 144 minus 2 B dot C minus 2 B dot C B dot C निकाला था अपने 3 by 4 by 4 1 by 4 तो यह आगया आप मारे पास mod B इसका square इसका square और minus सारी चीज़ा आचुकी है इसको solve कर लेते हैं देखो यह कर जाएगा 2 time तो वहाँ से आएगा 8 4 into 2 8 इसको भी काट तो कितने किस से काट होगा 16 से काट दो so that is 4 148 into 8 148 into 8 minus 3 divided by 8 और इसका root तो यह आगया अमारे पास lambda यह सारी value यहाँ पर put कर देते हैं इस जगे पे तो देखें फाइनली अमारे पास में क्या answer आ रहा है उसके बारे में बात करते हैं so 144 minus b dot c कितना है 3 by 4 so 3 by 16 और डिवाइड बाइ 12 into lambda lambda की value यह है यह है हमारे पास में इसको calculate कर लेते हैं 148 into 8 minus 3 by 4 कितना आ रहा है यह so एक काम करें इसके अंदर 3 दे रखा है और अपने को जो options दे रखें देखो वो roots 3 root 7 के format में है ठीक है तो एक काम करते है इसको calculate ही करना पड़ेगा so 8 into 8 कितना हो जाएगा 64 12 बाहर है अपमारे पास उसको रहने दीजी 8 into 8 64 8 into 4 32 32 plus 6 that will be 38 8 plus 3 11 minus 3 का root और divide by root 8 ठीक है so root 8 हमारे पास में काम पे आ जाएगा यह ऊपर आ जाएगा ठीक है तो इस तरीके से अपने इसको solve करेंगे और इस calculation को आप कर लीजिए एक बार calculation करने के बाद में और पिछे भी देख लीजिए एक बार यह option इसके अंदर आएगा आपके पास में third option that is 3 root 7 divided by 8 process आपका बिल्कुल यही रहेगा ठीक है आपको b dot c निकालना है ठीक है और उसके बाद में आपको lambda निकालना है ठीक है लेमडा इसका square आएगा mod b by 4 का all square plus mod c square minus 2 b dot c जो अपन 3 by 4 निकाला है और into 1 by 4 जो है मारे पास में यह इसके साथ में आया हुआ है clear है चलिए इसके साथ चलते हैं आगे और बात करते हैं कि उस्सर नंबर 6 की ओर कि उस्सर नंबर 6 में देखो क्या करना है अपने को दो वेक्टर दे रहके हैं a और c are given vectors then the vector b satisfying this equation and a dot b will be 3 देखो आपको a cross b ब्रावर c दे रहका है और c vector पता है b unknown है ठीक है तो माल लेते हैं देखो बच्चों vector b को वही x i cap plus y j cap plus z k cap यह माल लिए अपने कौन सा vector vector b जो अपने को निकालना है ना b satisfying b कौन सी equation को satisfy कर रहा है that means b अपने को निकालना है ठीक है तो देखो देखो कितना आएगा तो एक काम करते हैं a cross b ब्रावर c दे रहका है तो a cross b निकालते हैं ना i j k a cross b पहले a को लिखना होता है 1 1 1 फिर x y z ऐसा आजएगा यह calculate कर लेते हैं को कितना आएगा z minus y i cap z minus y फिर कितना आएगा z minus x minus sign के साथ में so plus में आजएगा x minus z j cap फिर आएगा हमारे पास y minus x k cap y minus x k cap अचा यह जो vector है यह दे रहका है अपने को किस के बरावर यह vector दे रहका है अपने को vector c के बरावर तो vector c के बरावर दे रहका है जो कितना है है पास में जो है JK माइनस KK इसका क्या मतलब हुआ बच्छो इसका मतलब यह हुआ कि Z और Y ठेकन आई का को ओपशन तो क्या होगा 0 तो आई का को ओपशनट 0 गा मिंस Z और Y दोनों क्या बरावर होंगे और Z और Y बरावर है X और Z के अंदर आपको relations दिए गए हैं वो क्या है देखो X minus Z ब्राबर कितना है हमारे पास में 1 और similarly Y minus X ब्राबर कितना दे रखा है अपने को Y minus X ब्राबर J minus K K so that is minus 1 इसके अलावा एक condition और भी दे रखिए A dot B ब्राबर 0 ना X plus Y plus Z ब्राबर 3 X plus Y plus Z ब्राबर 3 ठीक है ना यह चीज भी अपने को पता है तो देखो अपन क्या करते हैं Y की जगे पर तो Z पूट कर सकते हैं या Z की जगे पर Y ठीक है और यहां से एक काम करते हैं X को भी निकाल लेते हैं Y के ट्रम में तो यहां पर देखो X कितना आ जाएगा लास्ट वाल इक्वेशन से X ब्राबर आ जाएगा Y plus 1 plus Y और Z भी है मारे पास में Y के ब्राबर so that will be equal to 3 so 3Y ब्राबर 2 so Y ब्राबर 2 by 3 Y और Z दोनों ब्राबर है और X की जगे पर क्या करना है अपने को X ब्राबर Y plus 1 जैसे जैसे अभी किया था 2 by 3 plus 1 that is 5 by 3 X तो 5 by 3 और Y और Z दोनों 2 by 3 ठीक है ऐसा कौन सा option है देखो X तो 5 by 3 और Y और Z दोनों 2 by 3 second option आपका जो होगा वो हो जाएगा पढ़र सही answer के जैटेश अभी को चली आगे चलते हैं बात करते हैं कि उस्छा न्मबर 7 की theo चलニ Cameron के इंदर सब्से पहले हम लोग यहां से इसकी निकाल लेते हैं कि यू क्रॉस यू क्रॉस डाबलू प्लस थी मी ठीक्या अपने को क्या करना है यह अपने को cross product निकालना है और उसके बाद में 3V के साथ में उसको add करके और यह देरके अपने सुन्ये देन अपने को cos square theta की value आज से निकालने है तो अपने काम करते देखो सबसे पहले इसको calculate कर लेता है ना इसको इसके साथ में dot किया so that is u dot w into u vector minus u dot u that is mod u square into w vector ब्राबर minus 3 v vector ऐसा आजाएगा अब देखो अपने को क्या करना है इसके इंदर अपने को u and w के बीच का angle निकालना है जो अपने को theta दे भी रखा है तो थोड़ी देर के लिए अपने काम करते है इसको theta इसको lambda माल लेता है ना u dot w को ना तो यह क्या आजाएगा देखो lambda u vector minus mod u square mod u square will be 3 minus 3 w square sorry 3 w vector ब्राबर minus 3 v vector अब देखो इसके इंदर अपने को theta निकालना है लेकिन यहाँ पर u w और v में एक relation फिर आ रहा है और इस side में u और w है तो अपन क्या करते हैं देखो इसका square करते हैं बहुत side इदर भी और इदर भी दोनों side इसका square कर देते हैं तो इदर देखो क्या आएगा lambda square into mod u square mod u square वही 3 जो पहले था हमारे पास plus 9 into mod w square mod w square कितना हो जाएगा that is 4 और minus 3 into 2 6 lambda minus 6 lambda u dot w u dot w को अपन क्या माना था lambda ठीक है तो यह भी कितना हो जाएगा lambda square will be equal to 9 into mod v square that is 1 कितना जाएगा देखो 3 minus 6 so there will be minus 3 lambda square और 7 में आजाएगा बच्चो 9 into 4 36 इसको उदर लेगे तो कितना आजाएगा 27 वो भी कैसा minus का so lambda square ब्राबर 9 so lambda ब्राबर 3 and minus 3 ठीक है पर lambda अपने किसको माना था u dot w को तो u dot w जब calculate करेंगे अब आप यहाँ से तो कितना आएगा देखो that there will be equal to u square अच्छा lambda square 9 आया न तो एक काम कर लेते इसमें सीधा ही value put कर देते lambda square ताकि plus minus का confusion भी ना रहेगा so mod u square mod u square will be 3 into mod w square 1 into cos square theta sorry इसकी value कितनी थी 4 will be equal to 9 so cos square theta will be equal to कितना आजाएगा there will be equal to 3 by 4 ठीक है तो सीधा हमारे पास में आगया cos square theta 3 by 4 plus minus का confusion नहीं रहा क्योंकि अपने lambda square के अंदर ही answer put कर दिया है clear है तो ऐसा कौन सा option है हमारा third option so seventh का सही answer होगा तीसरा option के लिए रहे सभी को चलिए आगे चलते हैं बात करते है question number 8 question number 8 के अंदर देगो सबसे पहले तो इसका एक formula होता है हमारे पास में वो formula लगाना है आपको a cross b cross b cross c और c cross a का box क्या होता है a b c का hall square जिसको नहीं पता है वो उसको calculate करना पड़ेगा उसमें वो क्या करेगा box वाला formula लगाएगा उसको calculate करेगा तो उसके बाद में ही आएगा बट इसको याद रखिए ताकि सीधा आप exam में किसनों को solve कर सके तो यहां से अपने को a b c का box मिल जाएगा a b c का box there will be equal to कितना हो जाएगा 6 वो भी plus minus का अब देगो इसको आप में cyclic order में कुछ भी लिख सकते हो a cross b b cross c तो ठीक है मैं एक काम कर रहा हूँ मैं इसको लिख रहा हूँ a cross b dot c ठीक है box होता है a cross b dot c यहां पर लगा दो न a cross b dot c ठीक है अब देखो आपको बोला गया कि a b c एक दूसरे के साथ बराबर कौन बनाते हैं ठीक है तो सबसे पहले देखो अपन इसके अंदर फॉर्मला लगाएंगा न a a cross b के लिए और फिर a cross b और c के बीच का एंगल होगा ठीक है तो a b और c इन सब के साथ में सेम एंगल बन रहा है तो यहां वाला एंगल अपने निकालते हैं सबसे पहले वो कितना आजाएगा हमारी पास that is mod a mod b sin theta into n cap dot c अब देखो n cap dot c में लगाएंगे तो क्या आएगा mod n cap जो कितना होगा 1 into mod c into अब n cap और c के बीच का एंग जो आता है dot के अंदर क्या आजाएगा cos 5 that will be equal to कितना हो जाएगा plus minus 6 ठीक है अपने को theta निकालना अब देखो mod a mod b mod c सब देरका है 1 2 3 सब को वेले पूट कर दी 1 2 3 6 6 से 6 कर जाएगा तो आपको मिलेगा sin theta into cos 5 will be equal to 1 वो अभी plus minus 1 ठीक है तो ऐसा कब होगा ठीक है ऐसा कब होगा जब theta तो आपके पास में कितना हो जाए 90 और phi कितना हो जाए 0 शिरफ एक ही possibility है क्यों क्योंकि ये 1 से ज्यादा हो नहीं सकता इसलिए ये 1 से कम आपके पास में फिर product 1 कब आ सकता या तो एक दोनों की value 1 हो जाए या एक आपके पास 1 से कम हो एक 1 से ज्यादा बटिन दोनों में से कोई सी value 1 से ज्यादा नहीं हो सकती इसलिए शिरफ पर सिरफ भी one तभी possible है जब ये 1 हो जाए और ये भी क्या हो जाए 1 तो यहां से मिलेगा आपको theta 90 और phi 0 लेकिन आप से theta पूछा गया है ठीक है तो theta 90 डिग्री और इसा कौन सा option है बच्चो पहला option so 8 का जो सही answer होगा हमारे सामने यहाँ पर वो कौन सा option होगा बच्चो हमारा first option इले रहे सभी को चलिए इसी के साथ चलते हैं बात करते हैं question number 9 की ओर देखते हैं इस question में क्या है 9 के इंदर आपको दिरका है A B and C तीन vectors है A अच्चा इसके बाद में ये vector ये vector और C vector coplanar है तो एक काम करते हैं बच्चो पहले तो C निकाल लेते हैं C क्या है alpha into A that is alpha IK plus alpha J cap plus beta B, beta कितना है बच्चो आपके पास में beta into B, B vector कितना है J cap, so beta J cap plus beta K cap ये है बच्चो आपका C vector, अब 3 vector coplanar है तो उनकी condition लगा दो, 3 vector जब coplanar होते हैं तो उनका determinant क्या होता है बच्चो 0, उनके coefficient से जो determinant बनेगा वो 0 so 1 minus 2, 1, साथ में है बच्चो 3, 2 minus 1 और साथ में इसमें I का coefficient alpha, J का coefficient alpha plus beta और K का coefficient आगें बच्चो बीटा, ये क्या दे रखा है आपको 0 दे रखा है, इसको solve करते हैं देखते हैं क्या answer आ रहा है, क्या है क्या है क्या है क्या है क्या देखो, 1 into 2 beta plus alpha plus beta plus 2, अगली टरम क्या है क देखो, 3 beta plus alpha, 3 beta plus alpha, plus 1, last term क्या है बच्चो, 3 alpha plus 3 beta, 3 alpha plus 3 beta, और साथ में आएगा बच्चो, minus 2 alpha, minus 2 alpha, तो finally कितना आ गया देखो, ये 0 है, तो पहले alpha की टरम काउंट कर लेते हैं, देखो, alpha कहां कहां पर है, 1 alpha, इसके बाद में 2 alpha, 3 alpha, 3 और 3, 6, और 6 minus 2, 4, तो 4 alpha, साथ में क्या आ रहा है, beta का option देखो, 2 beta plus beta, कितना आ जाएगा, 3 beta plus 6 beta, 3 plus 6 कितना हो जाएगा, बच्चो, 6 plus 3, 9, 9 beta, 9 beta plus 3, there will be 12 beta, will be equal to 0, ये कितना दे रहा है, 0, तो आपको alpha by beta निकालना है, इसको beta से डिवाइड कीजिए, साथ में 4 से भी डिवाइड कर दीजिए, so alpha by beta plus 3 will be equal to 0, so alpha by beta will be equal to minus 3, ठीक है, यही होगा आपका सही answer, कौन सा option है बच्चो, 4th option, so 9th का सही answer होगा, हमारा 4th option, के लिए रहे सभी को, चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे, बात करते हैं, question number 10 की और, देखते हैं, क्या है इस question में, question number 10, बिल्कुल वैसा ही है, जैसा थोड़े देर पहले हमने किया था, a cross a cross c plus b will be equal to 0, ठीक है, इस type का एक relation दिया गया है, और आपको कहा गया है, a थता c के मज्दिय का न्यून कौन क्या होगा, चलिए बात करते हैं, देखो, पहले इसके साथ में dot करेंगे, so a dot c, into vector a minus a dot a vector into vector c plus b will be equal to 0, अब येको a, b, c, तीन सदिस्ट इसके परिमान 1, 1 तथा 2 है, ठीक है, तो सबसे पहले तो a dot c, यहाँ पर आया है हमारे पास, जिसका अमने को निकालना था, अगेन देखो, इसको lambda माल लेते हैं, lambda a, ठीक है न, इसको क्या माना, lambda, minus a dot a mod a square, that is 1, so minus c vector, that will be equal to minus b vector, ठीक है न, b का magnitude भी 1 है, फिर से देखो, क्योंकि a और c के बीच का एंगल, जैसे आभी अभी आपने पिच्छे equation में किया था, बिलकुल आपको इसका square निकालना है, व की value फिर put करेंगे, तो देखते हैं, कितना हैगा, lambda square a square, lambda square, mod a square 1, plus mod c square, that is 4, mod c square, minus 2 lambda a dot c, a dot c, कितना है, lambda, so that is lambda square, will be equal to mod b square, that is 1, तो यहाँ से अपने को lambda square मिल जाएगा, lambda square will be equal to, ठीक है, यह उदर चला जाएगा plus, और यह दर आजाएगा 3, so lambda square ब्राबर 3, इस बार देखो, आपने को, क्योंकि lambda, किसको माना था, a dot c को, so mod a, mod c, फिर लगाते हैं, देखो, 1 into 2, ठीक है, into cos theta, so that is cos theta का whole square, will be equal to 3, तो आप पर theta क्या लेंगे, positive, root चुब लेंगे, positive, so cos theta ब्राबर, plus minus root 3 by 2 आएगा, लेकिन आपको यहाँ से positive sign लेना है, और यहाँ कब होगा, 30 degree पर, बिल्कुल आपका 10 में का जो answer सही होगा, वो होगा आपका पहला option, के लिए रहे सभी को, चलिए इसी के साथ चलते हैं, बात करते हैं, question number 11 की ओर, क्या है, question number 11 हमारा, A and B, दो points के coordinates आपको दिए गए हैं, तब निन में से, O A तता, O A के कौन अर्दक पर इस्तित है, जहाँ, O mol बिंदो, निन में से कौन सा बिंदू, इसके कौन अर्दक पर इस्तित है, देखो वो चो कैसे निकालते हैं, जब भी इस type का को की तरीका होता है हमारे पास, और वो होता है क्या, ठीक है, O A तथा O B पूछा गया है, ठीक है, तो इसको और इसको, ठीक है न, क्या करेंगे, इसके sum या difference के format में लिखेंगे हैं, तो वो जो vector आएगा हमारे पास में, वो क्या करेंगा, उसके कौन अर्दक पर इस्तित होग divide by 5, अच्छा हाँ, इनका क्या लेंगे, इनका corresponding unit vectors, ठीक है, lambda time, this minus, पहले minus वाल ले ले लेते हैं, 14 I cape plus 2 J cape minus 5 K cape, divide by, नीचे कितना आएगा, 196, 14 गा स्कोर होगा, बच्छो, 196, 4 plus 25, कितना हो जाएगा, 225, तो यह आजाएगा, बच्छो, हमारे पास कितना, 15, ठीक है, इसको calculate करते हैं, कितना आएगा, minus, sorry, यहाँ से जब आप ले होगे, LCM कितना आएगा, 3, बिलकुल, minus 12 I cape, minus 14 I cape, so, पहले एक बाइसको लेकल लेते हैं, minus 12 I cape, plus 9 K cape, minus 14 I cape, minus 2 J cape, plus 5 K cape, divide by, lambda के साथ में 15 आजाएगा, that is, lambda by 15, so, minus 2 I cape, minus 2 I cape, minus 2 J cape, और साथ में कितना आएगा, बच्छो, यहाँ पर आएगा, हमारे पास में, 9, plus 5, there will be, plus का 14, यहाँ पर कितना है, देखो, minus 4, 0, और, यहाँ पर है, हमारे पास में, 3, 9, एक आएगा, हमारे पास में, देखो, यहाँ से, minus 2 I cape, minus 2 J cape, और, plus 14 K cape, divide by, into lambda by 15, तो, minus 2, 2, 14, यहाँ इसमें से, कुछ भी common ले, तो, ऐसा option तो देखो, अपने को नहीं दिया गया है, means, subtraction वाला option नहीं दिया गया है, अब एक काम करते हैं, इसको add करके देखते हैं, addition वाला option दिया है क्या, तो, यहाँ पर, plus sign आजाएगा, addition के case में, फिर, यहाँ, यहाँ, प्लस, और, यहाँ पर, कितना आजाएगा, मारे पास, minus sign, तो, इस case में, देखो, मारे पास में, क्या option आएगा, minus 12, plus 14, so, that is, plus 2i cap, तो, 2, साथ में, इसके साथ में, आएगा, मारे पास में, 2j cap, so, that is, again, 2, और, साथ में, आएगा, 9, minus 5, there will be, 4k cap, into lambda by 15, इसमें से 2 common ले लिजीए, so, 2 lambda by 15 common आजाएगा, तो, पिछा आएगा, 1, 1 and 2, ठीक है, तो, ऐसा option अपने को दिया गया है, that is fourth option, इस तरीके से आपको इसको solve करना था, कलिए है, चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं, क्यूसर नंबर 12 की और, क्या है देखो क्यूसर नंबर 12, क्यूसर नंबर 12 के इंदर देखो, अपने को क्या करना होगा, with A and B are the sides of the base of the parallel pipe altitude आप से पूचा है parallel pipe 67 पलक की तीन कोरे जिसके सदिस यह यह तता यह है एवं A, B, 67 पलक के आधार की कोरे हैं तब इस 67 पलक की उंचा ही क्या होगी वो अपने को निकाल ली है तो एक काम करते कौनसी दो sides लेनी होती है तो basic जो दो sides होती है तो आपको A and B देरका है तो A cross B का modulus ठीक है तो यह आपको क्या करना है बच्चो calculate इसको आप बड़े ही आसानी के साथ calculate कर सकते हैं कैसे करेंगे देखो A, B, C के लिए क्या करेंगे A, B, C के लिए अपन बॉक्स निकालेंगे किसका इन तीन से जो बॉक्स बनेगा क्या बनेगा देखो 1, 1, 1, 2, 4, minus 1, 1, 1, 1 and 3 यह बॉक्स बन जाएगा इसको calculate करते देखो कितना आएगा 12 plus 1, 13 I cap 4 into 3, there will be 12 plus 1 13 I cap, फिर J का coefficient 6 plus 1, 7 so there will be minus 7 J cap plus K का coefficient 2 minus 4, there will be minus 2 K cap, ठीक है यह तो क्या है मारी पास में अच्छा 1, 1, 1 है आपके पास में, तो चाओ तो सिधा भी निकाल सकते हो, ठीक है ना क्योंकि यह अपनने calculate किया है 12 plus 1, 13 साथ में आएगा मारी पास में 6 minus 1, 6 plus 1, 7 so there will be minus 7 and 2 minus 4 there will be minus 2, so 9 subtract कर देंगे, तो कितना आजाएगा 4 आजाएगा, ठीक है, तो यह तो कितना आजाएगा हमारी पास 4, अब बात करते हैं, इसके A cross B के बारे में A cross B के लिए आप चाहो तो एक formula use कर सकते हो, चाहो तो A cross B निकाल करके और फिर कर सकते हो formula क्या होगा, formula होगा A cross B will be equal to कितना आएगा, mod A square mod B square minus A dot B का hall square, और जिसको नहीं पता है, वो ऐसे भी कर सकते हैं, I, J, K ठीक है न, A और B के coefficients 1, 1, 1 और क्यापर है आपके पास में 2, 4 minus 1, अच्छा आप पैसा भी कर सकते हैं, फिर A cross B निकाल लेते, उसका C के साथ dot product कर देते, तो यह फिर आपको यह काम बच जाता है यहाँ पर, किलियर है, तो यह कितना आएगा देको, minus 1, minus 4, there will be minus 5 I cap J का का option, minus 1, minus 2, minus 3 J cap और K का का option आएगा 4 minus 2, so there will be minus 2, plus 2 K के, इसका magnitude निकालना है 25 plus 9 9 plus 4, so there will be root 38, so 4 divide by root 38, इसको rationalize कर लेजिए, so 4 into root 38 divided by 38, 2 से divide so 2 and 19, so 2 into root 38 by 19, third option, तो लिएर है, हाँ इसमें आप यह काम बचा सकते थे चाहो तो क्योंकि यह अगर आपने निकाला है, तो अब इसका सीधा C के साथ में dot product कर लेजिए minus 5, minus 3 plus 6, ठीक है, यह आजाएगा आपके पास में क्या इसका volume आजाएगा, क्लियर है, तो इस तरीके से इसका सही answer कौन सा हो जाएगा, third option क्लियर, चलिए आगे देखते हैं, बात करते हैं question number 12 हो चुगा है, 13 के बारे क्या है, देखो 13th question 13th के अंदर आपको D dot A cross B cross C cross D देखो, बहुत सारे cross product है, घबराना नहीं है बच्चो, ठीक हैं, एक एक को करके देखो समयटते हैं, सबसे पहले इसको calculate कीज़े न, पहले जाएगे बच्चो दूर फिर जाएगे pass, so B dot C के साथ में C vector minus B dot C B dot C के साथ में D vector अब क्या करना है बच्चो इसका अब करना है बच्चो इसका A के साथ में cross product, चलिए करते हैं, इसके बाद में D के साथ में dot भी करना है ठीक है न, D के साथ में dot, देखो देखो, ये तो अब एक number है आपके पास में कौन काम करेगा अब आपके पास में काम होगा बच्चो इनका D, A, C इसमें जो vector बच्चे है, वो scalar number है ये तो, D, A, C ठीक है न, आगे वाले हम क्या आएगा D, A, D, ठीक है, तो D, A, D तो क्या हो जाएगा, 0, अगर आप इसको लिखेंगे देखो, B dot D, इसके साथ बनेगा, यहाँ पर box बनेगा बच्चो, D, A, D, D, A, D means dead, ये dead हो गया है बच्चो क्यों, क्योंकि इसके दो vectors क्या आगए, समान आगए है, ठीकर कट जाएगा, 0, अब ये निकालना है आपको, इसके लिए फिर आप बच्चो अपने काम करते हैं, पहले D, A, C क्योंकि सारे vectors अपने को दिये गए हैं तो ये box निकालना होगा, फिर A dot D के साथ में उसको क्या करना है, multiply, तो पहले A dot B dot D निकाल लेते हैं, अब B कहा है बच्चो यह रहा, और D कहाँँ पर है इसके बाद में लेना है बच्चो अपने को A, A, A का आँगया, 5, minus 1, 1, 5, minus 1, and 1 फिर सलना है बच्चो अपने को, C की तरब, C कितना है देखो minus 3, 1, 1, minus 3, 1, and 1, कितना आ रहा है देखो बहुत ही आसानी के साथ निकल आएगा, क्योंकि एक टरम 0 हो चुकी है देखी कितना हैगा, पहली टरम तो 0, दूसरी minus 2, minus 2 के साथ में कितना हैगा, 5 plus 3, that is 2 minus 4, फिर आएगा 5 plus 5 minus 3, 5 minus 3 कितना होता है बच्चो 5 minus 3 भी होता है 2, तो यहाँ पर आएगा 2, और यहाँ पर कितना आगया हमारे पास, यहाँ पर आगया minus 4, ठीक है, तो यहाँ से कितना आ रहा है है हमारे पास, एक बार इस calculation को देख लेते दुवारा, इसमें हमारे पास में D, A, C, D, A, C cyclic orderment, D कितना है देखो, D है 0, 2, 1, 0, 2, 1, ठीक है, A कितना है, 5 minus 1, 1, और C कितना है, minus 3, 1, और 1, ठीक है, इसमें पहली टरम तो 0 हो गई, दूसरी minus 2, minus 2 के साथ में आएगा, 5 plus 3, यहाँ पर आएगा, 5 plus 3, 5 plus 3 कितना होता है, 8, फिर आएगा, 5 minus 3, that is 2, तो minus 16, plus 2, that is minus 14, यहाँ पूर्ट करिजिए, इसके साथ में, minus 14, तो minus minus तो प्लस हो जाएगा, 14 into 7, कितना होता है बच्चो, 98, बिलकुल आपका जो पहला option है, वही होगा सही answer, करियार, चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं, question number 14, क्या है question number 14, A, B, C का mode, सबका 2 है, A dot B, B dot C, C dot A, sub again 2 है, then this will be equal to, देखो बच्चो, आप सबको एक फॉर्मला पता होगा, A, B, C का box, बराबर, क्या होता है, A dot A, A dot A कितना है, बच्चो, mod A square 2, that is 4, बाकी A dot B, इसमें क्या आते हैं, A dot A, B dot B, C dot C, यह तो आते हैं, diagonally, और एक दूसरे के साथ में, जब dot product लेते हैं, वो आते हैं, बाकी सब जगें पे, तो बाकी सब सेम ही दे रहे हैं, 2, तो सब जगें पे 2 लिख दू, यह, यह इसका square होता है, इसका square जब निकालते हैं, तो यह आता है, clear है, चली यह निकाल लेते हैं, कितना आएगा, यह आएगा, बच्चो, उमारे बास, 4, 16 minus 4, that is 12, 12 into 4, कुछ आएगा, चली देखते हैं, कितना आएगा, minus 2, कितना आएगा, 8 minus 4, 8 minus 4, that is 4, फिर, plus 2, plus 2, के साथ में कितना आएगा, 4 minus 8, plus 2, 4 minus 8, 16 minus 4, 12, 12 into 4, 48, यहां से आएगा, बच्चो, minus 8 minus 4, minus 4, plus 4 into 2, minus 8, यहां से minus 8, 16, 32, तो, ABC कितना आएगा, बच्चो, ABC आएगा, बच्चो, root 32, root 32 into cos 45, will be 1 by root 2, this is 4 root 2, by root 2, so this will be 4, ठीक है, सही आंसर कौन सा हो गया, 4th option, so 14 का सही आंसर होगा, बच्चो, हमारा 4th option, के लिए हैं सभी को, चले इसी के साथ, चलते हैं आगे, बात करते हैं कि उस्सर नंबर 15, 15 में क्या करना देखो, एक functional equation है, जिसको solve करना है, क्या है functional equation, x cross b, ब्राबर c cross b, and x is perpendicular to the a, x a के perpendicular है, देखो, देखो, बच्चो, कितना आ रहा है, देखो, x cross b, x cross b, will be equal to c cross b, ठीक है, इसमें आपको क्या करना है, इसमें आपको करना है, यहाँ पर x निकालना है, अच्छा, options को जान से देखो, बच्चो, b cross c cross a है ना, और c cross b आ रहा है, तो एक काम करते हैं इसका, a के साथ में क्या करना है, cross product कर लेते हैं, a के साथ में दोनों साइड, cross product, ठीक है, c cross b उदर दे रहा है, यह निकाल लेते हैं, देखते हैं कितना आएगा, तो एक काम करते हैं बच्चो, इसको calculate करते हैं देखो, पहले दूर के साथ में, a dot x into vector b, into vector b, minus, अब pass में, a dot b, a dot b, pass में कोन है, a के साथ में, b, into x vector, ब्राबर, c cross b, और cross a vector, आप देखो, आपको x और a perpendicular दिया गया है, तो यह पहले टर्म तो क्या होगी, 0 होगी बच्चो, तो यहां से क्या आगया आपके पास में, x vector will be equal to, कितना हैगा, बच्चो, minus sign बचेगा, तो उसको minus sign को change करने के लिए क्या करते हैं, बी को पहले लिख लेते हैं, c को बाद में, तो b cross c हो जाएगा वो, into cross a vector, और divide by, कितना आजाएगा, बच्चो, a dot b, ठीक है न, b cross c, exchange हो जाएगा, b पहले, c बाद में, क्योंगी इदर minus sign बचेगा, minus से minus कर जाएगा, फिर, cross a, divide by a dot b, ऐसा option है बच्चो, बच्चो, a dot b, a की option में है नीचे, ठीक है, तो वैसा एक option है, उसको check कर लीजिए, बिल्कुल साहिए, बच्चो, b cross c, cross a, divide by a dot b, ठीक है, तो यह हो गया, हमारा question number 15, चलिए बच्चो बात करते है, question number 16 के बारे में, क्या है, देखो, angle between a and b, और यह relation आप में दे रखा है, तो देखें, बड़ा ही आसान सा question, a plus b को इदर रखेंगे, c को उदर लेके जाएंगे, क्या करेंगे आप, squaring on both side, so mod a square plus mod b square, plus 2 time a dot b, will be equal to mod c square, mod c square, सब के वाले पता है, अपने को देखो, mod a square कितना है, 9, mod b square, 25, 2 time mod a, 3, mod b, 5, into cos theta, परावर 49, यह आएगा, इसको उदर ले जाते हैं, सारी data को, 25 plus 9, 34, कितना जाएगा, उदर, cos theta will be equal to, 49 minus 34, 15, divide by, 15 into 2, 30, 1 by 2, और cos theta 1 by 2, कब होता है, बच्चो, जब theta कितना हो, हमारे पास, theta होता है, हमारे पास में, pi by 3, ठीक है, हाँ, cos theta 1 by 2, सिरफ pi by 3, पर ही होगा, यह जितने भी option है, तो fourth option सही होगा, हमारा 16th question है, clear, चलिया, आगे बात करते है, question number 17, क्या है, देखो, ABC are the vectors of length 3, 4, and 5, means तीनों का आगे न आपको magnitude दे रहे हैं, AB perpendicular to B plus C, B perpendicular to C plus A, and C perpendicular to A plus B, then mod of this, देखे, माना 3 सदिस है, ABC जिनकी लंबाईया 3, 4, और 5 है, AB plus C के, BC plus A के, तता CA plus B के लंबत है, तो इसका magnitude क्या होगा, देख, काम करते हैं, बच्चो, इसका magnitude निकाल लेते हैं, देखो, कितना आएगा, इसका magnitude आएगा, बच्चो, mod A square, that is 9, mod B square, 16, mod C square, 25, plus 2 time, A dot B, अच्चा, आपको A plus B plus C का magnitude निकालना है, तो बिलकोल यह आप राएगा, A dot B plus B dot C plus C dot A, ठीक है, यह अपने को अभी पता नहीं है, ठीक है, चली, magnitude तो देर का था, यह निकाल लेते हैं, क्या देर का, A is the perpendicular to B plus C, देखिए, यदि A B plus C के लंबत है, तो देखो, बच्चो, simple सी बात है, A dot B plus C 0 होगा, तो कितना आएगा, A dot B plus A dot C will be 0, विलकुल, विलकुल शही बात, यह दूसरे वाला भी 0 आएगा, दूसरा क्या है, B C plus A के, तो यहाँ से आएगा, बच्चो, B dot C plus B dot A will be equal to 0, यह से तिसरा भी 0 होगा, बच्चो, तिसरा है, C dot A plus C dot B will be equal to 0, C dot A plus C dot B will be equal to 0, अगर आपर इन तीनों equation को add कर दें, तो देखो, क्या हैगा, 2 time A dot B plus B dot C plus C dot A, तो यह value हमारे पास में क्या आगई, बच्चो, 0 आगई, अगर यह 0 है, तो mod A plus B plus C will be equal to क्या होगा, इन तीनों वेक्टर्स के mods का सम होगा, बच्चो, root over 9 plus 16 plus 25, that is 50, root 50 कितना होता है, 25 into 2, that is 5 root 2, तो 17 का जो सही answer है, बच्चो, कौन सा option है, हमारा पहला option, क्या है सभी को, चले आगे चलते हैं, बात करते हैं, क्या है क्यूशन नम्बर 18, चले देखते हैं, क्यूशन नम्बर 18 में आपको कहा गया है कि, A, B, C are the 3 unit vectors such that A plus B plus C is also a unit vector, if angle between A and B, B and C and A and C are theta 1, theta 2 and theta 3, देखिए, A, B, C 3 unit vector है, और A plus B plus C b unit vector है, तो यह आपने इसलिए दिया है, ताकि आप बच्चों इसमें, अभी अभी जो आपने formula लगा था, वो एक बार फिर से लगाएं देख गई, क्या हैगा, mod A square, यह 1 दे रखा है, mod A square 1, mod B square 1, 1, mod C square 1, plus 2 time, A और B के बीच का एंगल theta 1, B और C का theta 2, C और A का theta 3, तो क्या आएगा पहले, A dot B में लगाते हैं थे, mod A, mod B, cos theta 1, तो दोनों का mod दो 1 है, so cos theta 1 plus, ऐसे ही cos theta 2, और ऐसे ही आजाएगा बच्चों, cos theta 3, यह 1 दे रखा है, एक 1 कर जाएगा, तो यहां से इसकी value पूछे, इसकी value आजाएगे अपने पास, cos theta 1 plus cos theta 2 plus cos theta 3, will be equal to minus 2 divided by 2, कितना आएगा, minus 1, minus 1 है option, बिल्कुल है बच्चों, दूसरा option, जो कि हमारा सही answer होगा, किलियार, चले इसी के साथ चलते हैं, बात करते हैं कि उससे number 19, क्या है 19, आएए देखते हैं, 19 में देखा बच्चों, A cross C, ब्रावर B, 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 अच्चा, निकालना क्या है बच्चों, then the vector C, C निकालना है, तो एक काम करते हैं, A और B दे रखा है, इधर B है, ठीक है, तो इसका देखो, A के साथ में cross product करते हैं, ठीक है, A cross A cross C, ब्रावर A cross B vector, अच्चा, आपने A के साथ ही क्यों किया, C के साथ क्यों नहीं किया, क्योंकि C अपने को पता ही नहीं, अगर C के साथ करते हैं तो उदर वाली चीज़ कैसे निकालते है ना ऐसे के साथ करो जो आपको पता होगा देखे कितना हैगा A dot C A dot C हम में पता है 2 बिलकुल है बच्चो इन्टू A vector minus A dot A A dot A में is mod A square इसका what कितना है root 3 उसका square 3 इन्टू vector C will be equal to A cross B A cross B अब देखो बच्चो आपन सारी चीज़े पता है A पता है A और B पता है तो यहाँ से C निकाल सकते है आसानी के साथ बट उसके लिए हमें A cross B चाहिए होगा तो पहले वो निकाल लेते हैं ना I cape, J cape, K cape A के coefficients बताइए बच्चो 1, 1, 1 ठीक है ना 3 वन है J के coefficients 1 minus 2 और 1 ठीक है कीज़े cross product कितना आएगा 1 plus 2, 3 I cape 3 I cape J का coefficient आएगा बच्चो यह 1 है यहाँ पर, so 1 minus 1 that is 0 that is 0 J cape और K का coefficient आएगा बच्चो minus 2 minus 1 that is minus 3 K cape A cross B अपने को पता चल चुका है 3 C को उधर ले जाते है इसको इधर लाते है देखो A into 2 that is 2 I cape 2 J cape 2 K cape minus A cross B 3 0 minus 3 3 0 minus 3 और divide by 3 ब्राबर vector C कितना आएगा यह आएगा 2 A minus A cross B divide by 3 will be equal to C vector कितना आएगा 2 minus 3 that will be equal to minus 1 I cap minus 1 I cap 2 minus 0 that is plus 2 J cap plus 2 J cap 2 minus minus plus 3 so that is plus 5 K cap divide by 3 ऐसा option है बच्चों बिल्कुल है बच्चों यह रादे को minus I plus 2 J plus 5 K cap divide by 3 शिरफ आपका second option यहापर है जो सही होगा किजारे सभी को चलिए इसी के साथ चलते हैं बात करते हैं बच्चों क्यूस्टन नंबर 20 20th क्यूस्टन में देखो क्या करना है आपको आपको इस box को निकालना होता है ठीक है तो इसमें आपके पास में क्या होगा इसको आप जैसे determinant में सोल करते हैं वैसे एक एक करके सारे इनको हटाएंगे यहां से एक काम करते हैं अपन किस से start करें पहले से start कर देते हैं एको ए के साथ में जब box लोगे तो पहला तो ए रहेगा और बाकी दोनों को डिटो as it is रखना है A-B A-B-C यह A के साथ में आ गया अब बच्चो आपको 2B के साथ में लेना है तो जब कोई number अगर आ जाए तो इस number को आप बाहर निकाल लेगे बच्चो 2 को बाहर निकाल लेगे तो plus 2 बाहर आ जाएगा फिर बचेगा बच्चो हमारे पास में यहाँ पर से क्या बचेगा यहाँ से B और यहाँ पर है बच्चो फिर से A-B और अगली ट्रम के अंदर है बच्चो हमारे पास A-B-C अभी हमने क्या कर रहे है पहली वाली रो को क्या कर रहे है इसको 3 part में divide कर रहा ना determinant में जो होता है एक बार में एक को ही लेते है बाकि data as it is रहता है बाकि दोनों column को as it is रखेंगे कैसे ही बात करते हैं बच्चो तीसरी term तीसरी में minus c है तो minus sign को comma ले लेते हैं c vector इसके 7 में हैं बच्चो हमारे पास में a minus b vector और 7 में है बच्चो A-B-C वेक्टर ये बच्चो पर नहीं क्या कर दिया ये अपने पहले कॉलम को स्प्लिट कर दिया तीन भागों के लिए रहे अब चलते है देखो दूसरे पर और इस पर बड़े जहान से जाना है क्यों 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 जैसे ही दो सेम होगे वो जीरो हो जाएगा तो देखो सबसे पहले A या से भी A देखो पहली जगे पर A दूसरे में भी A दो सेम हो गया तो पहला पार्ट तो क्या आ गया बच्चो जीरो प्लस दूसरे में A-B तो यह 0 नहीं होगा न, A-B, बाइनस आनको common बाद में ले लेंगे अपन, A-B-C, यह बन गया, यह पहला box अपने complete simplify कर लिया है, आते हैं दूसरे पर देखो, plus 2 time, B-A, ठीक है न, क्योंग यहाँ पर B है, उदर A है, तो B-A, यहाँ पर आएगा A-B-C, और फिर आएगा बच्चो, B के साथ में, माइनस B, अदेको, माइनस साइन से कोई फरक नहीं पड़ेगा, वेक्टर से हम होगे, तो अगला पार्ट क्या आजाएगा बच्चो, फिर से 0, दूसरा box भी अपना completely simplify हो चुगा है, अब आते हैं तीसरे पर, तीसरे में क्या है, A, A माइनस B, माइनस C, माइनस C, और अब आएगा बच्चो, माइनस B के साथ, तो माइनस C, माइनस साइन तो था ही यहाँ पर बाहर, C के साथ में, माइनस B, C के साथ में, माइनस B, A, माइनस B, माइनस C, यह आगे हैं बच्चो, अपन second point पर, clear है, यह अगले पेज पर चल हैं ताक कि अपन आगे बढ़ पाए अच्छे से चली फिर चलते हैं बच्चो अब वापिस अपने पहले को सिंप्लिफाई कर लिया दो भागों में जीरो और एक यह जीरो और वो और इसमें कोई पार्ट जीरो नहीं हुआ तो दोनों पार्ट को एजिट इस लग दिया अब आगे इसको चलते हैं तीसरे पार्ट पर इसको करते हैं सबसे पहले ABA देको A B के बात क्या आ रहा है वापिस A आ रहा है तो पहला पार्ट क्या हो गया 0 ठीक है फिर देको A B B minus sign को मैं देखे a minus b minus b दो बार भी आ गया 0 a minus b minus c यह 0 नहीं होगा इसमें देखो एक बार sign को अंदर ही रख लो a minus b minus c यह पार्ट अपना बच जाएगा a minus b minus c यह 0 नहीं होगा चलते है आगे देखो b a a a के साथ में a क्या हो गया 0 तो पहला पार्ट क्या आ गया फिर से 0 फिर देखो b a के साथ में b second पार्ट भी क्या आ गया बच्छो zero b a के साथ में a आ गया था फिर b a के साथ में minus b आ गया था यह भी 0 अब b a के साथ में minus c तो यह 0 नहीं होगा so 2 time b a a और minus c ऐसा आ जाएगा B A or minus C अब आगे चलते हैं देखो फिर तीसरे पार्ट में चलते हैं C A A कितना होगा बच्चो 0 C A A के साथ में C A के साथ में B ये 0 नहीं होगा तो क्या है minus sign के साथ में एक काम करते हैं देखो C A minus B था उस minus sign को बाहर कॉमन लगते हैं C A और B Cyclic order में है ABC के बराबर होगा फिर आगे बच्छो CAC फिर से सारे 0 हो जाएंगे CAC सब 0 होगा फिर आगे चलते हैं बच्छो लास्ट पार्ट पे CBA ये रहेगा हमारे पास माइनस sign के साथ में C-BA माइनस sign इसमें से भी कॉमन ले लिजिए तो ये आजएगा C, B और A ये बॉक्स बन जाएगा फिर C, B के साथ में B 0 फिर C, B के साथ में C 0 आगे बच्छो 0 प्लस 0 अब एक काम कर लो जब जहां जहां पर भी माइनस sign है उसको कॉमन ले लो cyclic order को क्या कर लो? cyclic order को simplify कर लो देखो कितना आएगा? माइनस माइनस दो बार कॉमन आएगा तो बाहर प्लस C होगा पहले तो A, B, C इसका बॉक्स फिर यहां से कितना आएगा? देखो 2, B, A, C त एक काम करते हैं इसको A क्रोस उसमें से माइनस sign बाहर लेंगे तो बाहर आएगा B, A और C, ठीकर माइनस sign को बाहर ले लिया है, फिर देखो इसमें क्या cyclic order में है? C, A, B, ठीकर आप वापस लेख सकते हो A, B, C इसमें देखो तो cyclic order नहीं है ना, इसमें अगर आप C, B, A, C होगा, फिर A, C, B होगा cyclic order नहीं है, यहां से माइनस sign आपको common लेना पड़ेगा, तो फिर यह हो जाएगा आपके पास में क्या? यह हो जाएगा आपके पास में B, C, A हो जाएगा, फिर वो cyclic order में आ जाएग तो यह भी plus हो जाएगा, so plus 2 और plus 1, 3 time A, B, C, यह आपका finally answer रहेगा, इस तरीके से आप एक-एक box को करके simplify कर सकते हैं, ठीक है, इसा कौन सा option है बच्चो, third option, so 20 का सही answer होगा, तीसरा option, क्लिएर, चलिए बच्चो आगे बात करते है, question number 21 के बारे में, देखी क्या है, the volume of a tet tetrahedron formed by the edges ABC is 3, tetrahedron का volume का formula हम सबको पता है, क्या होता है, ABC divided by 6, और यह कितना दे रहका है, अपने को 3 दे रहका है, कितना आ जाएगा, ABC का box मिल जाएगा, अपने को यहां से 18, अब अपने से पूछा क्या इसके अंदर, अगर इसके बारे में बात करें, तो अपने को आने वाले parallelo pipe का volume, ठीक है, तो parallelo pipe क्या होता है बच्चो, parallelo pipe का volume होता है, a plus b plus b plus c plus c plus a, अचा, यह अभी जो आमने पिछे पड़ा था, उसी के corresponding, आप इसको solve कर सकते हो, चाहो तो, और आप सबको याद भी होगा, इसका formula ही कितना होता है, two time a plus b plus c, two abc, two abc का box, ठीक है, जैसे a cross b वाला याद रखते हैं, वैसे यह formula भी याद रखते हैं, उसमें power में 2 आता है, इसमें multiply में 2 आता है, इसकी value अपने 18 दे रहे की है, so 18 into 2 कितना हो जाएगा, 36 और यही है हमारा answer, third option, so 21 का सही answer होगा, तीसरा option, के लिए रहे सब को, चलिए आगे चलते हैं, बात कर ते question number 22 के बारे में, 22 में क्या है बच्चो, vector of magnitude 5 root 5 co-planer with vector this and this and perpendicular to the vector this, देखिए, क्या होता है, हम सबको पता है, दो vectors के plane में, तीसरे vector के perpendicular का मतलब होता है, बच्चो, a cross b cross c vector, ठीक है न, यह दोनों तो plane वाले, और यह हो गया बच्चो, आपका perpendicular वाला vector, ठीक है, इसको पह k की drum है बच्चो, न, 1 plus 4, यह 5 आएगा बच्चो, 5A vector, कितना आजेगा, 4B minus 5A, ठीक है, 4B minus 5A, 4 into B, B कितना है बच्चो, J plus 2 के, so 8J के, और plus 2KK, so 4 into 2, 1 second, 4 के साथ में multiply करना है, आपको किसको, B vector को, B है बच्चो, आपका J plus 2, so 4 into J, so that is 4J केप, और plus 2 into 4, there will be 8K केप, minus 5 into A vector, 5 into I केप, 5 into I केप, और साथ में का 5 into 2, minus 10J केप, कितना है का देखू, चेक करो, minus 5 I केप, minus 6J केप, और plus 8K केप, ठीक है, आपको क्या कहा गया है, कि ऐसा vector निकालो, जिसका magnitude 5 root 5 है, ठीक है, तो इसका magnitude calculate करो, आप इसका magnitude 5 root 5 ही आने वाला है, ठीक है, तो ऐसा कौन सा option है आपके पस, इसमें से minus 9 common ले लिजिए, अब magnitude के लिए का आए, तो इसका आप plus minus के साथ में multiply भी कर सकते हैं, तो 5 IK plus 6 JK minus 8 KK, 4th option होगा बच्चों हमारा सही, question number 22 के अंदर, के लिए रे सबको, चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं, बच्चों, question number 23 के बारे में, 23 क्या है देखू, 23 में आपसे बोला गया कि यह जो value है, यह जो है, यह किस से ज्यादा नहीं हो सकता, does not exceed, किस से ज्यादा और किस से बड़ा नहीं हो सकता, ABC unit vector है, तो चलिए बात करते हैं, ABC unit vector है, तो यहाँ पर देखो, हमारे को जो देरका है, A minus B का mod का square, plus B plus C का mod का square, plus C plus A का mod, बच्चों यहाँ पर plus नहीं, यह minus sign है, यहाँ पर भी minus होगा, यहाँ पर भी minus sign होगा, ठीक है, आपको paper में करवा दिया था, ठीक है, यहाँ पर दोनों जोगे पर minus sign है, अब देखो, आप इसको open कीजिए, तो इसको open करेंगे, देखो कितना हैगा, mod A square plus mod B square, तो दोनों 1 1 है, तो 2 minus 2 time A dot B, यहाँ पर आएगा अमारे पास में, 2 time C dot A, ठीक है, 2 plus 2 plus 2 plus 2, कितना हो जाएगा, बच्चों? 6, तो 6 minus 2, A dot B, B dot C, और C dot A, यह किससे बढ़ा नहीं हो सकता, ठीक है, इसके बारे में आपको बताना है, तो इससे तो देखो, कोई idea नहीं लग रहा है, तो इक काम करते हैं, अपन, क्या काम करते हैं, अपन बात करते हैं, कि A plus B plus C का mod का, जो square होता है, वो हमेशा क्या होता है, positive होगा, तो mod हमेशा positive होता है, तो इसका square करोगे, तो वो भी हमेशा positive होगा, इससे देखो अपने को inequality मिलेगी, उसके अंदर अपन क्या करेंगे, फिर इससे इसको lambda मान करके, और इस expression की value निकाल लेंगी, कि क्या होगा, देखो, यहां से इसको open करेंगे, तो mod A square plus mod B square plus mod C square 3 plus 2 time sigma A dot B, इसको sigma A dot B लिख देते है, that will be greater than or equal to 0, और यहां से अपने यह वाला expression बना लेते हैं, देखो, यहां से अपने को idea लग जाएगा, so एक काम करते हैं, 3 को इदर, minus 2 A dot B को इदर ले आते हैं, so minus 2 sigma A dot B, ठीक है, that will be less than or equal to, कितना हो जाएगा, plus 3, ठीक है, इसको इ आएगे, ठीक है, तो यह minus 2 ही रहेगा, लेगन वो plus 3 हो जाएगा, अब एक काम कर देते हैं, इसमें 6 8 कर देते हैं, दोनों साइट, ठीक है, इदर भी 6 8 कर दिया, इदर भी 6 8 कर दिया, so that will be less than or equal to 9, that means यह 9 से हमेशा छोटा रहेगा, 9 यह 9 से हमेशा छोटा रहेगा, तो स आपका, minus sign, clear है, चली आगे चलते हैं, बात करते हैं, बच्चों, question number 24 के अंदर, question number 24 क्या है, देखो हमारा, इसके बारे में देखते हैं, इसमें आपको देरका है, I cap A cross I cap, plus J cap, cross A cross J cap, plus K cap, cross A cross K cap, बराबर, lambda A vector, then lambda is equal to, देखो, यहाँ पर कोई भी भी any vector का गया है, तो मान लेते हैं, कि यह जो vector है, यह क्या है, हमारे पास, A1 I cap, plus A2 J cap, plus A3 K cap, यह vector मान लेते हैं, ठीक है, और अगर यह vector है, तो यहाँ से अपने कोई तीनों चीज़े निकालते हैं, पहली वाली चीज़े निकालते हैं, उससे अपने को idea लग जाएग में इसको calculate कर रहा हूँ, मैं, I dot I into A vector minus A dot I cap, A dot I cap into I cap, I dot I कितना होता है, 1, तो यह तो हो जाएगा, A vector minus A dot I cap, देखो, इसका अगर I के साथ में dot product करोगे, तो शिरफ क्या बचेगा, बच्चो, A1 I cap, अब आप समझ गये होंगे, बच्चो, दूसरे वाले में क्या आएगा, इसमें क्या आएगा, इसमें क्या आएगा, दूसरे केंदर बात करें तो, इसमें आजाएगा, बच्चो, A vector minus A2 J cap, ठीक है, क्योंकि इसमें I आया था, I के साथ में, तो इसमें J, J आएगा, ऐसे तीसरे वाले में K आजाएगा, बच्चो, K A vector minus A3 K cap, अच्चा, यहाँ पर 3 A vector minus, साइन common, A1 I K plus A2 J K plus A3 K cap, तो यह भी क्या है, बच्चो, A vector, यहाँ से आजाएगा, आपको लेम्डा A vector, तो लेम्डा कितना आजाएगा, बच्चो, 2, ठीक है, बड़ा असान क्यूशन था, second option आपका सही हो, क्लियर, चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं, क्यूशन बोला गया कि M N P सब unit vector है, सब आपके सामने क्या गया है, 21 सदिश दिए गए है, ठीक है, M और N के बीच का जो angle है, वही angle है, बच्चो, P and M cross N के बीच का, N P M के box का mod क्या होगा, आएगे देखते हैं, देखो बच्चो, हमें M cross N दिया आए न तो अपने काम करते हैं, अपन N और P बोला न, तो इधर P देते हैं, P dot M cross N, ठीक है, देखो, इसका box की बारे में बात करें, ठीक है, यह P cyclic order है, तो बिलकुल यह M N P यही है, ठीक है, N P M, अच्चा, इसमें आगर किसी confusion हो कि P M N दे रहे हैं N P M, तो cyclic order, आप M को पहले ले आओ, M N P हो जाएगा, ठीक है N को बाद में ले जाओ, P M N हो जाएगा, इस तरीकी, cyclic order में हमें साही है, अब देखो, आपको क्या करना है, इसका box निकालना है, ठीक है, तो इसका box निकालने के लिए अपन क्या करते हैं, बच्चो, इसके में लगाते हैं, देखो, क्या हैगा, mod P into mod M cross N into cos theta into cos theta, अच्चा theta इसके बीच में दे रखा है, आपको देखो, M cross N और P के बीच का एंगल दे रखा है, कितना pi pi 6, so that is cos pi pi 6, mod P 1 है, आपको बोला गया कि यह क्या है, unit vector, so that is 1, इसको फिर calculate करते है, mod M, mod N ये भी है, 1, 1 into sin theta, sin pi pi 6 होता है, बच्चो, 1 by 2 into n cap, और n cap का modulus, ठीक है न, क्योंकि इ इसका mod भी लगा गया है, तो N cap का mod कितना होता है, 1 into cos pi pi 6 होता है, root 3 by 2, तो finally आप सारी चीजे calculate जब करोगे, तो आपका जो सही answer आएगा, वो आएगा, root 3 by 4, और ऐसा कौन सा answer है, बच्चो, पहला option, तो 25 का सही answer होगा, आपका पहला option, के लिए रहे सबको, चलिए इसी के स साथ चलते हैं आगे की और, और बात करते हैं अपन integer type questions के बारे, क्या है देखो हमारा पहला integer type question, पहले हैं आपको बोला गए number of vectors of unit length perpendicular to the both, ऐसे कौन कितने vectors होंगे, जो इन दोनों के साथ में perpendicular है, और उनकी length unit है, वही बात बच्चो, एक vector मान लेते हैं कि, X, I, K, plus Y, J, K, plus Z, K, K, और इन तीनों पर condition लगा देते हैं जो अपने question में दी गई है, सबसे पहले है यह unit length का है, so X square plus Y square plus Z square कितना आएगा बच्चो, 1 आएगा, दूसरी बात, A के साथ में dot product 0 है, तो यहां से मिलेगा बच्चो, X plus Y ब्रावर 0, means Y ब्रावर minus X, ऐसे ही बच्चो, B के साथ ठीक है, लेकिन एक Y के साथ में एक X आएगा और एक Z आएगा, ठीक है, तो Y की एक value के लिए एक vector बनेगा और Y की दूसरी value के लिए आपका दूसरा vector बनेगा, तो ऐसे दो सदिस होंगे, जो इस condition को satisfy करेंगे आपकी, clear, बहुती आसान सा question था, आगे चलते हैं, बात करते है है, question number 2 के बारे में, देखी, if 3 points with position vector 1, A, B, A, 2, B, A, B, 3 are collinear, देखी, जब भी 3 vector collinear होते हैं, तो अपन क्या करते हैं, बच्चो, 3 vector collinear होते हैं, तो क्या होता है, उनके coefficients का ratio, same रहता है, पहला point है, बच्चो, 1, A, B, क्या है, 1, A, B, दूसरा है, बच्चो, A, 2, B, और तीसरा है, बच्चो, A, B, 3, यह आप अगले topic में पढ़ते हैं, वैसे 3D के अंदर, आप एक तरीका और भी लगा सकते हैं, इसमें, DR same होंगे, इस line के, इन दो बिंदू से, जो direction ratio होंगे, वहीं दूसरे वाले से होंगे, बट अगर vector से कर ना है, तो क्या करेंगे, coefficients का ratio same होगा, coefficients का ratio same होगा, coefficients same नहीं होगा, A minus 1, divide by 2 minus A, बरावर होगा, 2 minus A, 2 minus A, divide by B minus 2, ठीक है न, यहाँ पर आपने कितना किया था, देखो, पहले A minus 1, पहले वाले दो पोइंट से, और दूसरे वाले दो पोइंट से कितना आएगा, आपके पास में A minus A, 2 minus A नहीं, A minus A, ठीक है न, यह कितना आएगा, 0 आजाएगा, ऐसे ही दूसरे वाले एके अंदर आप करेंगे, दूसरे वाले में जब करेंगे तो आएगा, 2 minus A divide by, इसमें B और उसमें 2, B minus 2, ऐसे ही करेंगे बच्चो, B minus B, बरावर मैं करेंगे, तो 0 divide by, B minus B 0, और साथ में B minus B, इधर 3 minus B आ जाएगा, तो क्या आ रहा है, यह भी 0 है, ठीक है, तो यहां से ता आएगा, this into this, A minus 1 into B minus 2 will be 0, और इसमें जब क्रोस मल्टिप्लाई करोगे ता आएगा, 2 minus A into 3 minus B बरावर 0, दोनों को मल्टिप्लाई करते हैं, देखते हैं क्या answer आ रहा है, पहले इस आएगा, देखो, A B minus 2 A minus B minus 2 A minus B और प्लस 2 बरावर, दूसरे के बरावर होगा, दूसरा होगा, 6 minus 2 B minus 3 A plus A B, A B से भी तो कट जाएगा, इसको simplify कर लेते हैं, A B को इधर ले आते हैं, देखो, 3 A इधर आजाएगा, 3 A minus 2 A will be A, और 2 B इधर आके प्लस का हो जाएगा, तो 2 इधर चला जाएगा, 4, अच्छा, आपसे A plus B ही पूछा है, तो सीधा आंसर आगया है हमारे पास, that is 4, clear, चलिए इसी के साथ चलते हैं, बात करते हैं, क्यूसर नंबर 3 की ओर, इसमें क्या करना है, देखो, UVW 3 वेक्टर, N केप 21 सदी, 2 dot product 0, तो ये किस के बरावर होगा, आई देखते, ये भी अभी जो आपने पहला क्योशन किया था, उसी टाइप का है कुछ, माल लेते हैं कि बच्छों, जो हमारे पास में, जो UN केप वेक्टर है, ठीक है, वो है, X, I, K, plus Y, J, K, plus Z की केप, और अगर ये unit वेक्टर है, तो X square, plus Y square, plus Z square, 1 होगा, लेकिन देख J के साथ में भी dot product 0, mince X minus Y ब्रावर 0, तो I और J के coefficient है न, दोनों में, के तो है नहीं वहाँ पे, इन दोनों को जब जोड़ोगे, आप तो X कितना आ जाएगा, 0, 2X ब्रावर 0, X ब्रावर 0, X के वेले 0, पहली equation input करेंगे, तो Y भी कितना आ जाएगा, 0, और X square, plus Y square, plus Z square, 1 Z square 1 था, X और Y 0 है, इसका मतलब बच्चों क्या होगा आपका, Z square जो होगा, वो किसके बरावर होगा, 1 के, तो Z की 2 possible value जा सकते है, plus minus 1, mince आपका जो N cap vector है बच्चों, वो होगा plus minus K cap, अब आपको क्या करना है, आपको W dot N cap निकालना है, तो आप निकाल सकते हो बच्चों, इसे W dot N cap बरावर, W के साथ में N cap का, इसमें सिरुफ K का coefficient, उधर 3 है, इधर कितना है, plus minus 1, तो यह आजाएगा plus minus 3, और इसका modulus आपको निकालना है, so that is plus minus 3, अच्चों, दीखे, W के उपर vector है, N के उपर unit vector है, तो बड़ी N का modulus समय पता है, क्योंकि यह unit vector है, इसलिए कितना हो जाएगा, one हो जाएगा, so plus minus 3 का जो आप मॉड लेंगे, तो आपका जो सही answer आजाएगा, वह आजाएगा 3, ठीक है, so third question का answer भी होगा, बच्चों, हमारा कितना 3 ही होगा, कि जाएर है, चलिए इसी के साथ, चलते हैं आगे, और बात करते हैं, question number 4 की और, क्या है, देखत का है, सारी चीज़ों को ज्यान में रखते हुए, हम समसे पहले इसको cross product को निकालते हैं, देखो, क्या होगा, देखो, a cross 3a, तो जब दो वेक्टर सेम होते हैं, cross product करते हो, तो क्या आता है, 0 आता है, plus a cross minus b, तो एक काम करते हैं, इसको, a cross minus b है, इसको लिख देते हैं, अप plus 3b cross a, जब यहाँ पर भी अपने काम आसान हो गया, दोने जगे b cross a आ गया, minus 3b cross b, यह फिर से 0 आ जाएगा, b और b के भी इसका एंगल कितना होगा, 0 होगा, ठीक है, divide by 3, और इसका root, कितना हैगा, 3, अच्छा, 3 into 3, यह 9 आ जाएगा, 9, so 9 plus 1, 10 time b cross a, अब b cross a, निकालते ह आएगा, b cross a, calculate करने कोशिस करते हैं, b cross a कितना होगा, बच्छो, तो b होगा, बच्छो, mod b, that is 2, into mod a, mod a कितना होगा, 1, mod b, into mod a, और साथ में आपके पास में क्या होगा, sin theta, sin 2 pi pi 3, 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 आ जाएगा, रूट 3 by 2, रूट 3 by 2, ठीक है, और साथ में क्या आएगा, n cap, ठीक है, n cap का square, ठीक है, n cap का square, अच्छा, वेक्टर का square का मतलब क्या होगा, बच्छो, n dot n, और n dot n कितना होगा, वमारे पास में, 1, क्यो, क्योंकि, यह किसको represent करेगा, mod n का all square, so that is 1, तो, अच्छा, इस पूरे का क्या है, हमारे पास में, square, अभी तो, इसका square है, फिर इसका root भी है, ठीक है, बहुत सारे बच्छा, root से square को काट देंगे, और n cap बच जाएगा, लेकिन नहीं, बच्छो, पहले इसको calculate कीजिए, 2 से 2 कर जाएगा, अच्छा, एक divide में, इसमें 3 भी है, ठीक है न, जिसके उपर square नहीं है, तो देखो, अब इसका square निकालते है, n cap का square 1 होगा, बच्छो, कितना होगा, 1 divided by 3 का root, तो 3 से 3 कर जाएगा, और root 100 आजाएगा, जो कितना होता है, 10, ठीक है, तो सही आंशर कितना आजाएगा, 10, इंटिजर टाइप का question है, तो plus minus के बारे में सोचना नहीं है, और वैसे भी root अमेशा positive होता है, तो सही आंशर आजाएगा आपका 10, चलिए इसी के साथ बात कर लेता है, इस paper का last question, जिसके बारे में discuss करते हैं, इसमें आपको दे रखा है कि 3 vectors co-planer है, बहुत सारी questions हम पहले भी कर चुके हैं, तीन vectors अगर co-planer है, तो उनसे जो determinant बनता है हमारे पास, वो कितना होता है बच्चो, 0, that will be equal to 0, अब इसको आपको simplify करना है, तो आप इसको आसानी से simplify कर सकते हो, चाओ तो इसमें property यूज़ कर सकते हो, क्योंकि अभी अभी आपने matrix determinant पढ़ी है, तो एक का A-B, C-1, ताकि कुछ टरम 0 हो जाए और अपना काम थोड़ा आसान हो जाएगा, ठीक है, चलिए अब देखते हैं कितना आएगा, A के साथ में, B-1, C-1, B-1, C-1, ठीक है, दूसरी टरम 0 हो जाएगी, दूसरी टरम 0, तीसरी टरम आएगी बच्चो, 1-A, 1-B, ठीक है, फिर चौथी टरम 0, माइनस 0, पाँची टरम भी 0, च्छटी टरम हो जाएगी, C-1, 1-A, माइनस साइन के साथ, C-1, इंटू, माइनस साइन के साथ, C-1 के साथ, 1-A, that will be equal to 0, अब जैसा क्यूशन में दे रखा है, 1-A, 1-B, 1-C, ऐसा बना लेते हैं सब जगे पे, तो लेकिन 1-C, 1-B, यह 1-A, 1-B था, 1-A, इसको 1-C करेंगे तो अब बाहर भी क्या हो जाएगा, प्लस आजएगा, अब इसको डिवाइड कर देते हैं, 1-A, 1-B, 1-C से, तो यह ता जाएगा, A divided by 1-A, प्लस यह आजएगा, 1 divided by 1-C, 1 divided by 1-B, इसमें minus 1, plus 1 कर देते हैं, ठीक है, तो द minus A, प्लस 1 upon 1-B, प्लस 1 upon 1-C, बरावर 0, 1 को इदर ले आईए, तो आपका अंसर आजएगा, that is 1, बहुत बार किया भी होगा आपने इस क्यूस्टन को, तो यह था आपके इस पेपर का लास्ट क्यूस्टन, ओके, थैंक्यू वेरी मच्च, हलो फ्रेंड्स, गूड नॉम्बर फस्ट, आइडेंटिफाई, क्रेक्ट स्टेटमेंट, सही करते हैं, बोरेक्स इदा वाइट, किस्टलाइन, सॉलिट, कंटेनिंग, बीफोर, ओ, फाइफ, वच, फोर, तो यह तो स्टेटमेंट सही है, क्योंकि बोरेक्स का जनरल फॉर्मुला अपने लिगते है ने टू, बी, फोर, ओ, फाइफ, फिर, ओ, वच, फोर, ठीक है, बच्चो, यह लिखते हैं, फिर अपन इसमें क्या लिखते हैं, इसको ऐसे बंद कर दिया अपने ब्रेक्ट में, और फिर, डॉट, एट, एच, टू, लिखते हैं, एट, एच, टू, और वैसे अपन कही ने टू, बी, फोर, ओ, सेवन, डोट, टैन, एच, टू, यह लिख देते हैं, यह भी बोरेक्स हैं, लेकिन यह दे अपने को, स्ट्रक्चर के कोडिंग जाएंगे, तो हमारे पास है, अलग-अलग आ जाएगा, तो यह हमारा सही है, aqo solution of borax is acidic नहीं होता है, बच्छों basic होता है, क्योंकि यह strong base और weak acid का salt होता है, इसके बाद में green, cobalt gives a green color in borax bead test, यह green color नहीं आएगा, यह आएगा blue color, bead में कैसा आता है, blue color आता है, और borax bead test is applicable for the deblock metal catein, not applicable नहीं applicable होता है, तो इसमें correct statement आपका first जाएगा, लेगिन आप borax bead test के बारे में जानना चाहो तो जान सकते हो, कि आपके पास है na2b407.10h2, तो यह पहले आप initially इसको heat करोगे, तो water molecule जो है, यह आपके निकल जाएगे, य यह बचेगा आपका na2b407, फिर इसको 740 degree पर अपने इसको heat करते है, 740 पर heat करेंगे बचो, तो यह बन जाएगा naabo2 sodium metaborate plus b2o3, यह एक glossy mass होता है, और यही हमारा beat test में use होता है, यही beat test देगा, यह beat test में use होता है, तो अपन क्या करते हैं, कोई भी metal के oxide जो होता है न, उसको अपन इसको heat करते हैं, इसके साथ में जैसे आपने cobalt oxide को heat किया, तो यहाँ पर cobalt का जो है, C O P O 2 का hold twice, यह cobalt का metaborate बन जाएगा blue color का, यह blue color का beat होता है, तो next चलते हैं बच्चों अगले question में, from the B2S6 all the following can be prepared except one, एक के लावन में B2S6 बनाएं जा सकते हैं, इसके बाद में B2S6 से आप H3, BO3 बना सकते हो, बोरीक एशिड बना सकते हो, बीटो एशिक्स की reaction water चे करवा दीजिए आप, इसके बाद में B2S3 का hold twice BH4 यानि अमोनिय के साथ एक्षन करा होगे, तो इसका अनस्यमेट्रिकल क्लिवेज होगा, फिर आपके पास NABH4 आप B2S6 बन जाएगा, बीटो एशिक्स की reaction आप NABH4 बन सकता है, लेकिन यह वाला नहीं बनेगा बच्चों, तो आणसर हमारा 3rd हो जाएगा, विच्व फॉल्विघ्वर शोड़वारा बॉयंड इन सिलिकोन, देखों शिलिकोन में क्या होता है, बलब रिपिटिंग के अपने अपने लेखता है कि R2SIO, यह जो आपके पास एक रिपीटिंग धुनिट होती है, कि इसमें यह रिपैटिंग विव्होट कि आपके पास फिर आपके पास है से रागये फिर आपके पास यहाँ ग्रूप आ जाता है यह रयाद पीपर एंग डंब' रिपीटिंग उनिट तो सिलीकन ओक्सीजन सिलीकन ये थार्ड एमसर इस करेक्ट हालो फ्रेंड्स क्वेश्चन नॉम्बर फोर्थ देखें हूं इनकर्रेक्ट स्टेट्मेंट अमोंग दा फॉलोविंग कौन सा कथन गलत है जी यू टु जैसे डी की नेच्चर सब्सक्राइब आपका जो मोनोक्साइड और डायक्साइड बोथ हार एसेडिक देखें दोनों भी एसेडिक होते हैं करेक्ट आई जी इसील फॉर एसेल सिरिक्शन का एस्टू जी इसील शिक्स बना लेगा ये भी करेक्ट है इसमें इस्पी-3D2 अएबरेशन हो जाता है आपकी डी वेकेंड होता है तो यह डी में एक्स्प्लेंट कर सकता है तो जी इसील टू में पोसिवल है और जी इसील टू जाबल देन जी इसील फॉर ये गलत है थार्ड इसमें इंक्रेक्ट स्रीट्मेंट है क्योंकि इनट प पी बी के अंदर प्लस जू हूँ इसमें प्लस तू ज्याधा स्लcket ब्लस ज्यादा स्टेबल य कि werden ज्यादा स्टेबल है यह बोलगा है कि ट्रेइंakte zwr इनकऱ्ेट्स्ट्रैट्मेंट आमोंग अभालविंग डेज एल्टु की शीक्स एलटू सील सी जे लेविस एसीट बच्चो इसके पास यह अपन एलटू सील की स्ट्चर बनाए के देखें ऐसे अगर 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 को देखें अभी यहां पर इसका कोई वेकेंट और विटल मजला इसका ओक्टेट कंप्लीट है यह लेविस एसीड नहीं है जो आठ से कम अगर लेक्टरोन होते हैं जो लोन पर एक्सेट करते हैं ले भी सेशीड होते हैं तो not a levas अजिट है इनकरेक्ट स्टेट्मेंट ही है फिर आगे पढ़ लेते हैं एलटू शी देफ फॉलो द आक्टैट रूल यो औक्टेट डूल को फॉलो करता है यह इसके बाद में डिस डिससे डिससी निया बाउन्द लेंट ऊवर प्रेजिन इसे या एक से ले ले ये यवां ले ले ली तो ये बाॉन्द ले जो आपकी एक्स जो है वह है वो वाई से ज्याधा होगी तो अलग अलग मेरा हाइबर्डेशन हो एक इसका SP3 हाइबर्डेशन होगा आपके पास तो ठीक है बचो ही हमारा फस्ट एंसर जो इंकर्रेक्ट हो गया है reactivity of borozol is greater than that of the benzene because borozol बचो आपके बता है B3N3H6 B3N3H6 borozol है और borozol में आप alternate structure बना सकते हो अब आप हर जगा एक एक hydrogen atom अटेज कर दिजिए यह बोरा जोल है तो इसको inorganic benzene बोलते हैं अब इसमें देखो nitrogen और boron जो आ गया आपके पास तो यह polar bond होता है इसलिए यह ज्यादर एक्टिव होगा नोन पोलर नहीं होगा और बोरा जो लिए इलेक्ट्रों डेफिशेंट नहीं लोकलाइज इलेक्ट्रों इने रिजन यह नहीं इसका second is correct इन और्गनिक ग्रेफाइट बच्चो बी एन होता है इसका structure जो है layer structure होता है hexagonal layer structure hexagonal layer structure होता है तो यह आपका first answer is correct aluminum become passive in the nitric acid because it is form a protective layer oxide aluminum क्या करता है oxide की रक्षन पर्थ बना लेता है इसलिए aluminum nitric acid से effect नहीं होता है the incorrect statement regarding the following reaction is bf3 plus lils phosphor बच्चों यहाँ पर बन जाएगा b2s6 डाइबोरेन बन जाएगा अब यहाँ पर इसमें जो compound बन रहा है इसके बारें बात करें पर 12 electron are involved in bonding तो देखो b2s6 जो है न इसके regarding बात हो रही है तो हमारे पास है 12 electron देखिए बच्चों दो electron यहाँ दो चार यहाँ पर होगे 5 और 6 और इधर भी 6 तो 12 electron involved है इसमें इसके बाद में 4 2 C 2 electron bond यह जैसे 2 C 2 electron bond है यहाँ पर यहाँ पर भी 2 C 2 electron है तो यह चार बॉंड हो गई सही है 2 3 C 2 electron bond यह 3 centred 2 electron bond आपके पास यह 3 centred 2 electron और यह वाला है 2 centred 2 electron bond x does not create ammonia तो यह incorrect होगे बच्चों question number 10 बच्चों name the type of the structure of silicate of which one oxygen atom of si4 is a shared तो वन oxygen atom sharing में आता है पाइरो silicate बेज़े से आपके पास में silicon आ गया यह oxygen है यह oxygen है फिर यह silicon आ गया यह oxygen यह oxygen यह oxygen इस तरह से आपके पास यह shared atom आ गया यह negative charge आ गया आपके पास यह negative आ जाते है बच्चों वन oxygen atom shared आता है पाइरो silicate के इंदर the species among the following that does not exist इच देखे बच्चों यहाँ ccl6 नहीं एक्जिस्ट होगा क्योंकि वेकेंट और्बिटल नहीं है ड्यू टू एप्सेंस ओफ है वेकेंट डी और्बिटल बाकी में सब में देखिए वेकेंट और्बिटल भी है और क्राउडिंग भी ज्याज़ा नहीं तो ओवराल snf6 प्लस 4 में पॉसिबल देखिए एंफोटेरिक ओक्साइड अमंग दा फॉलोविंग इच देखिए एसन ओटू जो एंफोटेरिक होता बच्चों यह सीयो न्यूट्रल हो गया आपका यह बेसिक ओक्साइड हो गया यह एसेडिक हो गया तो sn02 आपके पास क्यासा होगा एंफोटेरिक नेचर का अपने को एसेड से और बेस से दोनों सी रेक्ट कर पाये गाई है यह देयर ओक्साइड कैनोट बी इंवोल्डिंग फीपाई-डिपाई bonding देयर ओक्साइड दी और बीवीड फीपाई बोंडिंग तो देखिए बच्चों कार्बन के अंदर क्या होगा उनली पीपाई पीपाई होगा बाकि में फोस्पोरस क्लोरीन सल्फर में पीपाई डीपाई आजाएगा आपका कि identify the compound Z in the following reaction जैड पुछा है तो जैड देखिया हाई temperature के उपर जाएंगे अपन तो B2O3 बन जाएगा आपका पहले आपका metabolic acid बनेगा फिर आपन फर्दर हीट करेंगे तो B2O3 Oxide बन जाएगा in which silicate the all the four corner oxygen atom are shared with the other tetrahedal units कोन सा silicate सभी चारो कोन की oxygen परवाण उस अत्रविकाई साजीत होते हैं तो यह 3D silicate होते होते हो जैसे यह silicon है आपके पास अब यह oxygen भी आपका क्या sharing में चला गया यह भी sharing में चला गया यह भी sharing में चला गया ऐसे यह सारे अब के पास एक बीटम सेड नहीं होता ठीक है पायरो सिलीकेट में आपके पास वन oxygen atom shading में आता है चेन में आपके पास दो एटम ब्या सकते हैं और डाई ब्यास सकते हैं और सिंगल चेन भी होता है डबल चेन भी होता है आपके पास विच इस करेक्ट फॉलोविंग formation graphite का standard heat of formation 0 होता है सही है और diamond का इतना होता है बल 1.90 और फुलरीन का आपका इतना होता है यह बिलकुल एनिश्याटी में दे रखा है पी ब्लोक में इसलिए के ओल और करेक्ट तो यह तो याद रखने वाला सा कुश्चन है कि यह लिमिटेड आपने ले लिया तो यहां भी carbon monoxide बनेगा फिर यहां पर आपके पास co plus h2 यह भी बिलने वह इसमें बच्चों CA c l2 बनेगा और plus co2 बनेगा यहां co2 बनेगी तो इसमें co2 बन रही है यहां पर आपका carbon monoxide produce नहीं होगा which oxygen not correct according their nature b2o3 बच्चों acidic होता है यह सही है m4 teric है m4 teric order l23 high end to basic है और यह acidic नहीं बेसिक होता है तो answer हमारा 4th is correct hybridization of boron in bf3 and bh4 respectively ली तो बच्चों इसमें आपका sp3 हो गया sorry sp2 हो गया और इसमें sp3 हो गया sp2 or sp3 third answer is correct which reaction is incorrect गलस्ट पूछ रहा है bcl3 reaction करेगी तो boric acid बन जाएगा ठीक है ccl4 water इसका वेकेंड और्विटल नहीं इसके पास इसलिए इसका hydrolysis ही नहीं होगा और यहाँ si cl4 h2 करेगे reaction si o h4 भी बन सकता है या फिर si o2 भी बन सकता आपका और hcl भी रिलीज हो सकता है तो यह भी आपका correct है b2c h2c के लिएगे no reaction लिखा है तो यहाँ तो reaction होगी इसके साथ में आपका h3b o3 boric acid और plus hydrogen gas बनती है तो यहाँ लिखा नो reaction reaction लिए और यह भी बन सकता है और भड़ा आपने heating दें तो b2o3 भी बन सकता आपका तो हमारा answer fourth बच्चों incorrect लगारा क्योंकि reaction तो होगी कि अलुमीनियम गेलियम अल्मोस सेम कोवलेंट रेडी आई विकॉज आपको पता है गेलियम के अंदर बच्चों डी और बिटल आते डी इलेक्ट्रोन आ जाते डी इलेक्ट्रोन की वेरी पूर इफेक्ट उसके बढ़ जाएगा आपका तो वैरी पूर किल इस पावर ऑफ डी एक्ट्रोन आप गेलियम अटम थार्डंसर इस करेक्ट गे गेटर शिल्डिंग लिख रहा है यह पूर सिल्डिंग और एस इलेक्ट्रोन यह गलत हो गया यह एक सिल्ड़ आइज एक्र of corner shared per tetrahedron the value of x each तो देखें इस में क्या करना है पहले general formula देखें general formula देखें बच्चों MP bolt silicate nonos double chain double chain silicate double chain silicate silicate इसका general formula होता है SI4 O11 N6 N negative यह जनल formula होता है अब आप इसमें पर tetrahedal unit के coding पूछ रहा है कितने atom जो है sharing में जाते हैं ठीक है तब आप इसका structure देखोगे देखें अब यह आपके पास आता है double chain जैसे अपन single chain में कितने atom sharing में जाते हैं दो atom जाते हैं इस तरह से आप जब structure बनाते हैं ऐसे कि अब आपके देख सकते हो कि जैसे यह आपके पास single ऐसे आप इसमें आपके पास हार जा रहे हैं और जब आप double chain कर दोगे तो बच्चों दो भी आएगा दो sharing में है और एक में तीन आ रहा है दोनों का average लेंगे टू परण फाइव कि बिजय सिंगल चैन में कितने atom sharing में जाते दो जाते हैं डबल chain में दो भी एक उनिट में दो भी जाएंगे एक में तीन भी जाएंगे आपकर तो दोनों का average ले लेंगे अपन तो यह आपका second answer is correct the correct order for stability of oxidation state for given cation is देखे पी बी में आपका plus two ज्यादा stable है due to inert pair effect inert pair effect inert pair effect के कारण आपका lead का lower oxidation state higher से ज्यादा stable है बच्चों यह गलत हो गया आपका यह आपके पास में नीचे की तरफ जाओगे तो plus two stability बड़ेगी और फिर यहाँ पर lead के अंदर बात करें तो plus two stability ज्यादा stable है तो यह भी आपका रोंग आ रहा है SN plus four और PB plus four में क्योंकि उपर वालों का plus four की tendency ज्यादा होती है तो first answer is correct the incorrect statement among the following regarding the borax it is useful primary standard titation against the acids सहीए बचो acids क्योंकि इसमें यह buffer बनता है और एक basic solution होता है जो acid के against titation में काम में लेते हैं इसको देगे इसको अपयोग अमल के विरुदनमापन के लिए प्रात्मिक अनुमापक के प्रात्मिक मानक के तोर पर किया जाता है कि one molecule of the borax contain four bob bond यह गलत है इसमें five यह four नहीं आएंगे बच्छों five आएंगे और aqua solution of borax used as a buffer यह भी सही है made up of the two triangular borax और two tetrahidal units यह भी correct है जब आप इसका structure बनाते हो तो इसका ऐसे structure बनता है दो यूनिट आपके पास आ जाती है टेट्रा हैडल झाल वो hyster कर द Rag कर दोदड़कर मैंब्हा कर दो बनता है बद nggak यह कि मैं दो बारा से पना दे तो पर यहां हुए हिए되 हुए है कि है कि इस तरह से देखिए आख वैसे है कि इसमें वेच गूर्प के होगी यह जब आपका आप recip एध़ खूर्प तेन और यह चार और यह आप का पांच तो फाइब यो भी बोंड होगे बच्छो फिर अपने इसके पर ऐसा जो चार बोंड चार्ज जो स्ट्रक्चर बनाएगा उसके अंदर अपने इस तरह इसे ले लेंगे में बच्छो अलोमीनियम जो है एसिल की साथ करें और और दे की इसे एंफोय टेरिक्से टिर तो गेस पी जो है वो हाइड्रोजन गेस अपके फिर सोडियम एन ने उसके दिरेक्शन करके क्या बनाएगा सोडियम मेटा एलुमिनेट एन एल ओ टू और प्लस हाइड्रोजन गेस देखिए बच्चो दोनों ही जगह हाइड्रोजन गेस रिलीज होगी तो यह पुछ रहा द आपका जो गलत का थन पूछ रहा है तो आपका आमसर जाएगा सेकिंड तो नेक्स्ट कोश्चन लेते हैं आपका आपका निचे जा टू बोटम जाते हैं बोटम एलिमेंट पर सब्सक्राइड एफेक्ट आता है बच्चो तो देखिए यहां पर पीबी जो है वो क्यारबन फेमिली में सब से निचे आजएगा यह कारबन फेमिली से बिलों कर गया यह यह बिसमित आगया यह नाइक्टर जन फेमिली ची आगया ठेलियम बोटम अलिमेंट जो इनरट पर उपक्षिव करें तो अलुमीनियूम दस नोट शो थे लेंग होता है क्योंकि देखें यह क्रेफाइट ओ डायमंड जो है देखो तो मैं यह कूँ कि इनकी जो सर्फेस होती है जो फ्री होती है किसकी ग्रेफाइट और डाइमंड की जो इंप्योरिटी क्या है इनके साथ जूड के नए बॉंड बना सकती है तो इसको हम डैंगलिंग बॉंड करते हैं लेकिन फुल्रीन है जे स्मूथ स्ट्रक्चर स्मूथ स्ट्क्चर विदाउट हविंगा डैंगलिंग बॉंड बिना किसी डैंगलिंग बॉंड की स्मूथ स्ट्क्चर रखती है बक जाकर नएक्ब्लार विंदल क्या शुर० म॥ो स्ट्रक्चर बग जाते हैं ऊज्द 20 फुलीन चैस हा रिंग है अ है है मेने इमाम बयालिंग पॉइंट तो यह डिटे लएक एक डिटा-व्श्ट इसके स्थेज इंचयाटि का तो आप थे लियं जो होता है उसका सबसे कम बईलिंग पट होगा या रखना पड़ेगा, boron का सबसे ज़्यादा, boron का melting point भी ज़्यादा होता है, melting point भी सबसे ज़्यादा होता है, boron का, crystalline structure होती है, तो next लेते हैं ए पर, fullerene C60 does not contain any type of, which type of rings, एक गिस 6-membered ring होती है, 5, 12-5-ibt linking होती है, contain आएगा ब्चों इसमें, बोथ 1 एंट 2 8 6 मेंबर यह गलत हो गया, 4th is correct which is incorrect order the stability of plus 2 oxidation state sequence increasing order सही है, plus 2 का बढ़ता जाएगा नीचे की तरब जाएगी तो इनट पर इफेटिकांड लोगर उक्सेडी स्टेडी स्टेबिलिटी बढ़ेगी और इन ओर कार्बन सिलिकन यह बच्चों गलत हो गया यह incorrect है क्योंकि देखें यहां पर पीबी की 1.9 होती है यह यह 1.8 होती है त इस ट्राइलिड इंस्टेबल तो ट्ल आइथी अनस्टेबल हो गया दूट इनर्ट पेर इफेक्ट इनर्ट पेर इफेक्ट अधे यह ट्ल आई 3 जो है तूट करके ट्ल अई में चला जाएगा और प्लस आयोडिन निकल जाएगी प्लस वन उक्षिडेशन स्टेट आजाएगे आपकी और वैसे हिदी अपन इसको भी ब्रेक करते हैं तो टी एल प्लस वन आई त्री माइनस इस पो में जाएगा ये लेकिन ये अनस्टेबल बताएंगे अपन एक्षिस्ट जुरूर करता लेकिन ये अनस्टेबल होता है इनर्ट पेरिफेक्टिकान लोवर उक्षिडेशन स्टेट में जाएगा और फिर अपन यहां पर ये भी देख सकते हैं कि कि अनदर आयोडायड जो होता है वह क्या देखिए प्लस टील प्लस जैसे माल आपके पास आ गया प्लस थी आपने लेव्याई यहां पर लेकिन फ्लस आफ्री इसकी एक्षिस्ट नहीं करते प्लस बन ज्याद इस्टेबल होती इसकी कि टी एल प्लस वन जो है वो मौर स्टेवल होती है इनर्ट पे रिफेक्ट के करण्ट एक्स एंड वाई आर बॉंड लेंद्ध विच इस करेक्ट देखिए बच्चों यह बॉंड लेंद्ध आपकी ज्यादा होगी एक्स ग्रेटर देन वाई होगी यह 134 होती है पिको मेटर में यह 119 पिको मेटर होती है इन श्याद यह बिलकुर डेटा दे रखा है और यह 120 आपका 1 और यह 97 होता है तो बॉंड ने इंगल आप देखो थीटा 2 और एक्स वन एक्स ग्रेटर देन वाई सेकिंड एंसर इस करेक्ट in which of following elements show the catenation carbon silicon tin all show the catenation except PB lead के कि बॉझड इनरजी के बेस पर बोल सकते के टेनेशन जो है ऑुपट एनरजी के बेस पर अपने एक्स्पलेन कर सकते हैं डाएफले परusao है यह आपने सीधा ऐसे भी बोल सकते हैं nutzen जो है जिसकी ज्यादा होगी उसका शमutan property आया है Ót poured आपको याद रखनी थ्री फॉर्टी फिको मीटर लेंथ होती है तो सेकंड इस इन्करेक्ट हो गया आपका कि वोट इस डिस्टेंस बेट्विन देट टू लेस इन ग्रेफाइट यह आपको याद रखनी थ्री फॉर्टी फिको मीटर लेंथ होती दो पर्तों की बिस की दूरी अविज़ में सीनी करेंगी और अपसाइब करती है और दॉर आपका यह सीलीका होता है यह एस्यूर्ट करता है बच्छों यह आपके पास है यहां बन जाएंगा एसाइएफ फोर और प्लस एच्टू यह टू एस्टू निकल जाएगा बार ऐसे अपस एन्ने ओवच जो होता है उसके साथ भी एसाइओ टू की रेक्शन करा सकते हैं यह बनेगा एन्ने टू एसाइओ त्री सोडियम सिलिकेट सोडियम सिलिकेट बन जाएगा तो दोनों रेक्शन हो जाएगी और फर्दर आप चाहो तो इसकी फिर वापिस एसाइफ से फिर रेक्शन करा सकते हो ह2 si f6 भी बना सकते हो कि अधिन्टिफाइग्रेक्ट स्टेट्वन बाउर दा हाइबर डिजेशन और सिलिकेट में इस पी थरी होता है यह गलत हो गया सिलिका में sp3 यह ठीक आपका सिलिकन कार्बाइड में यह गलत हो गया sp3 होता है तो हमारा सेकेंड एंसर जो है क्रेक्ट हो गया तो कार्बन मोनोक्साइड जोती है बच्चों यह एवल्ड होगी फॉर्मी केस फॉर्मी कैसिट होता है एच सी डबल ओ एच और यहां आप कंसंटेड एच तो सफोर रखोगे तो कार्बन मोनोक्साइड निकलेगी यहां पर और वाटर एब्जोब हो जाएगा कि डिहाइडरेटिंग एजेंट हो गया आपका आयोडिन ऑक्षिडाइस सोडियम बोरो हैडरेट टुगिव कि देखो आयोडिन है सोडियम बोरो एडरेट है एनने बी एच फॉर और प्लस आयोडिन सिरिक्षन करवाते हैं तो बीटू एसिक्स का प्रिपरेशन होता है बी तो बियूंस विंगारेट प्लस आयोडियम प्लस फॉर के लिन तो ओयोडिन आपके पास है माइनस में जा रहा है तुसका औक्ष्डेशन होरा है तो इसका मलब यह oxidize कर रहा है लेटेट लेंथ अब सिलिकोन पोलीमर काइन बी कंट्रोल वाइड एडिंग तो इस तरी ओल थ्राइशाई सील सिल को अपने एड कर सकते हैं जैसे हमारे पास यह होता है आर यह आपकी सिलिकेट की बेसिक उनिट होती है तो इसको आगे बलोक कर सकते हैं शीलिकन आगे जोड़ के आर और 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 से यह रोगा हम कंट्रोल कर सकते हैं इसको तो यह हमारे पास जो तीन इनिट चाहिए हमको वह इसी में आ नहीं बच्चा प्रसेंटेज पी करेक्टर वाइबरेशन और फोलुविंग एक्षिन एल एलने इस तो एक्स तो यह बच्चों देखें यहां पर बन जाएगा आपका न एल ओफ फॉर तो इसमें प्लस थ्री और श्टेशन स्टेट में आपके पास यह सेकिंड अंसर इस करेक्ट जिसको अपन सोडियम मेटा इलुमिनेट में कर्वाट कर सकते हैं ने यह लो टू परसेंटेज पी करेक्टर वाइबरेशन और बिटल ऑफ कार्बन दे ग्रेफाइट और डाइमेंड इस ग्रेफाइट में आपका स्पी टू हाइबरेशन हो गया डाइमेंड में स्पी 3 हो गय विचो फॉल्लविंग इस एक्रेक्ट सेट अफ दे एसे टू अच्छो क्या होता है टेट्रहेडरल होता है और असेडिक ओक्साइड होता है फूर्थ है और मुझा प्रेक्ट हो जाएगा आपका co2 is a gase but acid is a solid because co2 is a composed of discrete covalent co2 molecules where the silica is a continuous tetrahedral structure ठीक बात है देखिए और कोई logic नहीं बना फर्स्ट आपका correct है co2 the molecules are lighter than si o2 molecules नहीं should the more acidic than si o2 and melting point of silica the very high नहीं हमारे को क्या है कि co2 gas क्यों है और si o2 जो है solid क्यों है उसका लोजिक पूछ रहते हैं इसमें discrete tetrahedral unit आपके बन जाएगी तो first answer is correct last question आजिए बच्चों 45 में which of following correct levis acidic strength order of the trihalide of boron देखिए यहां पर boron के यहां इसमें back bonding आ जाती है इसमें back bonding सबसे कम आ रही है तो third answer हमारा correct आ जाता है हम यह कर सकते हैं कि levis acidic strength जो होती है inversely proportional to back bonding तो back bonding सबसे जो कम आएगी वो बीए 3 बीए 3 में आएगी तो लिए सबसे ज्यादा बीए 3 में आएगी तो अब हम अगले question अगले section में जाते हैं कि इंटीजर वाले में कि हाओ वेनिट्री सेंटेट टूलेक्टर बोर्ण बोर्ण बीटो शिक्स molecule तो देखिए बच्चो इसमें अपने अभी structure बनाई थी डाइब और इनका structure यह हमारे पास three centered two electron bond है three centered two electron bond तो कितने हो जाएंगे यह दो तो अंसर हमारा हो जाएगा दो अंसर हो जाएगा next question लेते हैं बच्चो how many maximum atom in the one plane are in al2cl6 देखिए aluminium का भी structure हमने बनाया भी था भी वापिस फिर बना लीजिए यह जो आपके plane में होते हैं और इधर वाले यह भी आपके plane में होते हैं तो maximum बच्चों कितने आजाएंगे six आजाएंगे zero six six atom एकी plane में how many dichloros substituted product are from the inorganic benzene देखिए inorganic benzene में हमारे पास a b n आगया फिर b आगया पास फिर n आगया कि इसमें अब बच्चों देखो एक तो हमारे पास यह product हो सकता है दो hydrogen replace करके और हम बना लेंगे डाइकलोड अच्छूट जैसे बेंजीन में हमरे पास और तो मेटा पैरातीन बनते लेंगे इसमें चार बन जाएंगे यह उब बोरोन नाइट्रोजन आजेएगा एक फिर बोरोन बोरोन आजेएगा फिर नाइट्रोजन नाइट्रोजन आजेएगा फिर बोरोन और बोरोन हमारे पास आ रहा है अब बोरोन नाइट्रोजन वन टू पर आ रहा है और बोरोन नाइट्रोजन वन फॉर पर भी आ रहा है तो बॉरोन नाइटरोजन के दो हो जाएंगे आपके नैटरोजन नाइटरोजन और बॉरोन बॉरोन के तो टोटल आपके पास आजाएंगे जी रो फोर डाइकलोर सब्स्यूटर प्रडुक्त चार आजैगे और आयनिक रेडिस का ओडर आपका ये करेक्ट है कार्बन सीलिकन और एफेक्टेड बाइब वोटर अफेक्टेड बाइब वोटर अनफेक्टेड होते हैं ये भी गलत हो गया तो आंसर हमारा जीरो टू जाएगा इसका इसका आंसर हो जाएगा दो नेक्स चलते हैं हाव इने लिमेंट शो दाटेनेशन देखे कार्बन शो करेगा सिलिकन करेगा तिन करेगा ये पी भी नहीं करेगा तो आंसर आएगा जीरो थ्री है मैटल होता है है और बान्ट अनर्जी कंशीडर नहीं है कि हाव वैने एक राक्शन विल प्रोडूज दा कार्बन अन्यों प्रोडूज्ट गेस सब्सक्राइब कर देखो इस gay पार इस में प्रोडूज्ट और आ आपके पास इधर आपके पास उरा सब्सक्र evоль लेक्षण होगे है फार पाइफ तुर फाइफ कार्बन मानोकसइड प्रोडुच वार रहे है atomic number of the element boron family which form the amphoteric oxide the element liquid state at 30 degree temperature तो बच्चो ये गैलियम होता है हमारा गैलियम जो है 31 number का atomic number इसका atomy number पूचरा गैलियम का गैलियम क्या होता है liquid state 30 degree temperature के पर NCRT का कुश्चन है बच्चो यहां पर number of the d orbital which are used in the hybridization for the product of silicon which form when glass is dissolved in HF तो यहां बनेगा आपका H2 SIF6 तो बच्चो यहां आपके पास hybridization आजाता है SP3 D2 तो D कितने orbital आगे दो तो कास में जो 0 दो आजेगा दो दी और्बिटल यूज हो जाएंगे है हाव बेनी ओडर और और करेक्ट अकोर्डिंग राइबर्डाइजेशन देखें सीलिकॉन का hybridization आपका SP3 सही है diamond का SP2 SP3 यह भी सही आ रहा है graphite का SP3 यह गलत हो गया सीलिकन कारबेड का SP3 ठीक है तो तीन आंसर आपके करेक्ट है बिलकुल यह पहले भी हमारे में डिसकस कर चुके हैं कितने डाइमर बना सकते हैं देखें यह BF3 यह बैक बंडिंग से यह नहीं बनाएगा बी सीलिकन का SP3 में साइज इंपोर्टेंट वाला फेक्टर हो जाएगा क्योंकि बोरों के अराउंड जो है बड़े एटम नहीं आ सकते हैं अलब थ्री आयनिक हो गया यह अईनी कंपाउंड हो गया भी यह भी आयनिक हो गया तो अमरे पास आजेगा जीरो तरी यह तीनों डाइमर बना लेंग बच्चो यह ल्टु सील शिक्स होता है और इंटू फोर डाइमर होता है number of oxygen atom are shared in the cyclic silicate तो सबसे पहलेखो cyclic silicate जो है इसका जनरल फॉर्मॉल लिख देंगे si o3 n 2 की पावर n-1 अब यहाँ पर n की value जो cyclic silicate में वो बच्छो 3 से start होती है तो अब अपन इसके structure बना लेंगे ऐसे cyclic silicate में जैसे trimer के form में अब यहाँ पर आप एक unit के coding देख लिजिए हर एक unit में जैसे दो oxygen atom इसके जो आ रहे है आप शेरिंग में आ रहे है ऐसे आप इसको देख लिजिए तो यहाँ number of shared atom पुछे है तो यह हो जाएंगे आपके 0-2 0-2 is the correct answer among the compound how many compounds follow the octet rule in dimerization देख बे-C-L-2 जा follow कर पाएगा बी-E-C-L-2 में डाइमर बनाईए तो बी-E-C-L-2 में बच्चो इस तरह का structure बन जाएगा अब लेकिन फिर भी इसके पास six electron हो रहे हैं तो यह डाइमराजेशन में octet rule फोलो नहीं करेगा six electron आएगे यह फोलो नहीं करेगा यह फोलो नहीं करेगा यह फोलो नहीं करेगा यह फोलो कर लेगा यह फोलो कर लेगा यह फोलो कर लेगा तो यहाँ जीरो टू अन्सर आजएगा और यह डाइबरन भी नहीं करेगा इसमें भी six electron ही रहे जाएंगे यहाँ भी six electron रहे गए बेसिशिटी और बोरिक असिड एच थ्री बीओ थ्री तो बच्चों इसमें बेसिशिटी बन हो गई जीरो बन आंसर आजएगा और वह भी लोन पर एक्सेप्ट करने चाहेगा ठीक है ना भी हाइड्रोजन प्रोटोन देने से नहीं आएगा नंबर ओफ सीसी एज़ इन शीशिक्स्टी फुलरीन आर देखें शीशिक्स्टी फुलरीन अपन एज़ निकालते हैं नंबर ओफ एज़ यह निकालने के तरीका बतारें बच्चों 3y2 इंटू एन आप सी एल ठीक है ना अब हमारे पाद फुलरीन कैसा है अब यह देख ल देंगे तो 90 आजेगा आणसर 90 ग्रेट विच फॉल्लिविंग स्पीज हाव में इस शोदा टेट्रा हेडल शेप लाइस पी थ्री हाइबर आशन तो देखें बच्चों आमोनियम हो गया तो हमारे पास आंसर आगे जीरो फाइफ बाकि इसमें एस पी 3 धी हो गया इसमें nae तो काफी इजी पेपर भी बनाया है मैंने अच्छा स्कोर किया होगा ओप करता हूं आप और भी अच्छा करें और अच्छा करते रहे ओके बच्चों थाइंक्यू जैसे CLC.